हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? रोज मैम ऐसे ही बोलते हो हेलो एवरीवन, चलो आज कुछ अलग पूछ लेते हैं। हेलो मेरे इंजीनियर, साइंटिस्ट और डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सब? भविष्य में तो वही बनने वाले हो ना, अच्छा लग रहा है सुनकर। तो I hope आप सब बहुत अच्छे, खुश तो हैं ही, पर मन लगाकर पढ़ाई भी कर रहे होंगे। ओके बच्चों, तो मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की इस पाठशाला में आज कक्षा बारहवीं का प्रथम अध्याय पढ़ाने जा रही हूँ। ओके बच्चों, तो आज बहुत ही उत्साह और उमंग के साथ अपने को ट्वेल्थ क्लास शुरू करना है, क्योंकि अपने को इसके बाद या फिर यूं कहें इसी साल नीट का एग्जाम है ना देना है। तो थोड़ा सा मन लगाकर उत्साह के साथ पढ़ना है। आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं, अपने को क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ना है, कौन सा चैप्टर पढ़ना है, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करके बिना टाइम कंज्यूम करके तुरंत अपने टॉपिक पर आएंगे। तो फटाफट जुड़ते रहिए और जल्दी से कमेंट करें कि आपको किस तरह से समझ में हम पढ़ा रहे हैं, वो समझ में आ रहा है या नहीं बच्चों। ओके, फटाफट जुड़िए, देखिए जल्दी जल्दी जल्दी। तो बच्चों आज अपन जो है वो जो अपना पहला चैप्टर है ट्वेल्थ क्लास का, उसको पढ़ेंगे। वो क्या है उसको समझने से पहले आपके सामने स्क्रीन पर एक तस्वीर है, दिखाई दे रही है ना सबको? बिल्कुल सबको दिखाई दे रही है। ये तस्वीर क्या कह रही है? तस्वीर कह रही है कि ग्लास रखा है, ग्लास में चम्मच से कुछ डाला जा रहा है, है ना। अपने घर में कटोरी लेते हैं, पानी डाला और उसमें चीनी या नमक मिला दिया। जैसे ही मिलाया तो जो नया पदार्थ सामने आया उसे क्या कहा जाता है, उसे क्या कहते हैं? उसे मेरे प्यारे बच्चों विलयन कहते हैं, इंग्लिश में सॉल्यूशन कहते हैं। तो अपना चैप्टर आज का क्या है? विलयन, राइट। बात समझ में आ गई होगी। यानी विलयन जो शब्द है वो क्या है? वो दो घटकों से मिलकर बना है। दो घटक कौन से होते हैं, जरा ध्यान देंगे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। जो विलयन है वो दो घटक से मिलकर बना होता है। हमेशा घटक कौन-कौन से होते हैं? घटक फर्स्ट, घटक सेकंड। पहला घटक विलय और दूसरा विलायक, राइट। जिन बच्चों को ये बात पता है, वैसे तो सॉल्यूशन के बारे में थोड़ा बहुत हम लोग बेसिक नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ में पढ़ के आते हैं, ये घटक अपने को पता होते हैं, लेकिन फिर भी मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चों के पढ़ाई में कोई भी छोटी से छोटा शब्द बैरियर ना बने, इसलिए मैं आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ा रही हूँ, राइट। तो विलयन में दो घटक मिलेंगे, एक विलय और एक विलायक, ठीक है।
घटकों की संख्या दो से ज्यादा भी हो सकती है, तीन, चार, पांच, लेकिन सब कम से कम दो तो होगी, उसे हम विलयन कह देते हैं, राइट। तो चैप्टर का नाम तो क्लियर हो गया, ओके। तो अब अपन इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, इन टॉपिकों के बारे में देख लेते हैं। फिर आज जो पढ़ेंगे वो टॉपिक को डिस्क्राइब करते हुए बहुत ही रोमांचित तरीके से पढ़ेंगे, ओके। तो आज अपन क्या पढ़ेंगे, अपने पहले महत्वपूर्ण बिंदु। बच्चों ये महत्वपूर्ण जो बिंदु हैं वो कौन-कौन से हैं, ध्यान से सुनेंगे, मैं बिल्कुल कोरिलेट करते हुए आपको चीजें बता रही हूँ, ओके। तो सबसे पहले आप पढ़ेंगे विलयनों का प्रकार। जो विलयन है उनके प्रकार कितने होते हैं, वो कौन-कौन से तरीके के होते हैं, उनको यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। उसके बाद जब प्रकार पता चल गए तो जो अपने पास सॉल्यूशन आए हैं उनको अपन जब मिलाएंगे या फिर जो भी आप उनको रखेंगे तो कितनी मात्राओं में रखेंगे, तो वो उसकी सांद्रता मतलब मात्रा उनको कैसे व्यक्त करेंगे वो देखेंगे। उसके बाद में जब मात्राएं आ गई तो उनको एक दूसरे को घोलेंगे तो वो विलयता हो गई। जब वो घुलते हैं तो घुलने के बाद में कोई ना कोई अभिक्रिया करते हैं, तो अभिक्रिया करके उनमें क्या हुआ, कोई ताप का प्रभाव कैसा पड़ा, उसमें दाब का प्रभाव कैसा पड़ा, तो कोई अगर गर्म किया तो वाष्प दाब हुआ, तो उनको अपन कैसे इन थ्योरी भी पढ़ेंगे, इवन न्यूमेरिकल टाइप्स जो क्वेश्चंस आते हैं उसके हिसाब से भी इसको डिस्क्राइब करूंगी, ओके। जैसे ही अपन ने ये रिएक्शन पढ़ ली तो ये रिएक्शन जो है वो किन नियमों पर आधारित है, वो नियम कौन से होंगे, लाइक हेनरी राउल्ट का नियम, तो उसके आधार पर वो अनादर्श भी हो जाते हैं और आदर्श भी हो जाते हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट अपन पढ़ेंगे क्या, जैसे ही अपन ने ये नियमों के बारे में देख लिया उसके बाद अपन देखेंगे कि ये जो नियम है वो कौन से गुणों पर निर्भर करता है, तो वो होते हैं अणुसंख्यक गुणधर्म, और अणुसंख्यक गुणधर्म और उसके साथ में ही उसका आणविक द्रव्यमान कैसा होता है वो डिस्कस करेंगे। Last but not the least क्या पढ़ेंगे आप, आप पढ़ेंगे असामान्य मोलर द्रव्यमान, राइट बच्चों। तो ये हैं आपके टॉपिक्स जो इस चैप्टर में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, उनको अपन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो इसके बाद ये तो क्लियर हो गया कि चैप्टर क्या, नाम क्या है, चैप्टर के टॉपिक्स क्या हैं। नाउ अपन अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अपना पहला टॉपिक जो आज अपन क्या पढ़ेंगे, अपन पढ़ेंगे सबसे पहले क्या मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, विलयनों का प्रकार, राइट। अब विलयनों का प्रकार बेटा, विलयनों का प्रकार, कौन कौन सी तरह के विलयन हो सकते हैं, जरा ध्यान दो बच्चों। मैंने अभी आपको बताया दो घटक, अपने को वहीं वहीं तक बात करनी है, क्योंकि दो घटक हो सकते हैं तो द्विअंगी, ती, तीन होते तो त्रिअंगी, चार होते तो चतुरंगी, ऐसे बनते जाते हैं। लेकिन अपन ncert सिलेबस के अकॉर्डिंग चलेंगे, line to line, point to point पढ़ेंगे, ताकि आपको बुक्स में क्या है कभी डाउट आए नहीं। क्यों? क्योंकि आप Doubtnut में जो पढ़ रहे हैं। तो चलते हैं अपन विलयनों के प्रकार में। प्रकार क्या हैं बेटा? कई प्रकार के हो सकते हैं, बट पर्टिकुलरली हम यहाँ पर अगर बात करूं तो जनरली अपन बात करेंगे कितने प्रकार में। अपन देखते हैं कि अपने पास तीन तरह के क्या हो सकते हैं, विलयन हो सकते हैं, जिनमें अपने साथ सबसे पहले कौन सा होगा, ठोस विलयन, फिर द्रवीय विलयन, राइट, फिर गैसीय विलयन, राइट बच्चों। अब मैम ये क्या है, इसको हम कैसे समझ सकते हैं? इसको समझने के लिए अपन क्या करेंगे, अपन एक सारणी से विलयन का प्रकार, उसमें विलय और विलायक कौन से होते हैं और उसका एग्जाम्पल सब कुछ क्लियरली देखेंगे, और वहां से एक क्वेश्चन कंफर्म आता है। तो इस विलयनों के प्रकार को अभी डबल स्टार करके लिखो ताकि बात आपको समझ में आ जाए, राइट। तो अपन देखते हैं अपने पास सारणी कुछ इस प्रकार है। सारणी में सबसे पहले लिखा है विलयनों के प्रकार, लिखा है विलय, विलायक और सामान्य उदाहरण। ध्यान देंगे बच्चों, गैसीय विलयन, द्रवीय विलयन और ठोस विलयन। ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, पर ये कैसे कहा आपने? फ्लो चार्ट में वो तीनों चीजें लिख ली, उसके बाद आप उसको क्या लिख सकते हैं? आप लिख सकते हैं कि विलय और विलायक में हमेशा क्या स्थिर, हमेशा विलायक स्थिर, जैसा विलायक वैसा विलयन, राइट। अपन विलायक के आधार पर ही क्या है, विलयनों के प्रकार हैं। जैसा विलायक वैसा विलयन। आप चाहें तो देख सकते हैं, विलायक गैस है, विलायक क्या है बच्चों, प्यारे बच्चों मेरे, क्या है विलायक? गैस है। विलायक गैस तो विलयन कैसा? गैस। विलायक द्रव, विलयन कैसा?
द्रव। ठोस विलयन कैसा? ठोस। शायद बात समझ में आ गई होगी। क्लियर ना? ये बात इतनी क्लियर है। अब चलते हैं आगे। आगे देखो, गैसीय विलयन बाद में देखना, पहले देखो विलायक क्या है? गैस। गैस में कोई विलय मिलाया, ठीक है। सेकंड थिंग क्या याद रखना है? पहला याद रखना था कि जैसा विलायक वैसा विलय। सेकंड थिंग जो मैं बोल रही हूं उसको आप अपने नोट्स में अभी अभी नोट करें, ओके। सेकंड क्या याद रखना है? सेकंड याद रखना है कि आप जब भी किसी भी विलायक को लें और विलय को लें तो हमेशा विलय किसमें घुलेगा? विलायक में। ऐसा क्यों मैम? ऐसा कोई जरूरी तो नहीं? जरूरी तो नहीं, पर फिर भी जरूरी है। क्यों? क्योंकि अधिक जो होगा वो सदैव, जिसकी मात्रा अधिक वो विलायक, जिसकी मात्रा कम वो हमेशा क्या होता है? विलय होता है। तो अधिक में ही तो कम मिलेगा। <coughs> तो विलय और विलायक में बात समझ में आ गई। तो अब विलय किसमें घुलेगा मेरे बच्चों? विलायक में। गैस में गैस, चारों तरफ एनवायरमेंट, सिंपल थिंग, चारों तरफ गैसें आपस में एक दूसरे से मिलती रहती है, तो गैस में गैस का विलय और विलायक, सिमिलरली विलयन गैसीय। एग्जाम्पल आपके सामने है, ऑक्सीजन व नाइट्रोजन गैस का मिश्रण, राइट बच्चों? हाँ या ना? जल्दी कमेंट में लिखते जाओ फटाफट फटाफट। सेकंड थिंग, अपन चलते हैं अगला, अपना क्या है? द्रव, और अगला क्या है? गैस। गैस तो फिक्स है क्योंकि हम गैस ही सॉल्यूशन पढ़ रहे हैं। तो विलायक तो लिया गैस, अब उसमें क्या डाल दिया? द्रव। अब वो क्या हुआ? विलयन तो गैस ही हुआ, पर एग्जाम्पल क्या हुआ? द्रव और गैस का एग्जाम्पल बहुत अच्छा लिखा गया है, क्लोरोफॉर्म का नाइट्रोजन गैस में मिश्रण। क्लोरोफॉर्म आप सब जानते हैं, फटाफट कमेंट में बताओ उसका फॉर्मूला क्या होता है। ये आपने इलेवेंथ में भी पढ़ा है। जल्दी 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 फटाफट देखें जल्दी मेरे प्यारे बच्चों। तो बात समझ में आ गई, क्लोरोफॉर्म का नाइट्रोजन में मिश्रण। क्लोरोफॉर्म लिक्विड है, द्रव है, और उसके अंदर किसको मिला दिया? क्लोरोफॉर्म को किसमें मिला दिया? नाइट्रोजन, राइट। अब चलते हैं आगे, आगे चलते हैं ठोस गैस। ठोस गैस यानी कपूर का नाइट्रोजन गैस में विलयन। कपूर सब जानते हैं, कपूर को क्या बोलते हैं? नेफ्थलीन, राइट। इसका फॉर्मूला क्या होता है? फटाफट फटाफट बताओ जल्दी कमेंट में, जिसको नहीं आता वो मुझसे पूछेगा, पहले बताओ तो सही क्या होता है। चले आगे, आइए जी आइए, बिल्कुल बिल्कुल मेरे प्यारे बच्चों, नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं जल्दी जल्दी। अगला है अपना द्रवीय विलयन। विलयन को छुपा दो, द्रवीय विलयन है, ये बात कैसे मालूम चलेगी? यदि आपके पास विलायक में द्रव है और विलय कुछ भी है तो विलयन सदैव द्रवीय ही होगा, राइट। तो अपने पास सबसे पहले द्रव में क्या, गैस, गैस और द्रव, द्रव के अंदर गैस को मिलाओ, क्या बोल रहा है, जल में घुली हुई ऑक्सीजन। बहुत इजी है, बहुत इजी है ये एग्जाम्पल, क्योंकि आप पानी पी रहे हैं, आपको पता है वाटर में कौन सी गैस घुली हुई होती है, कौन सी गैस, ऑक्सीजन गैस, राइट। आगे चलते हैं अगला, द्रव में द्रव, ये तो रोज का काम है, ये तो हमें रोज का काम है, देखा हुआ है, सबको पता है, राइट, बिल्कुल जी। जल में घुला हुआ एथेनॉल, ओके। आगे एथेनॉल का फॉर्मूला भी पता है, टेंथ में पढ़ा है, इलेवेंथ में, जल्दी जल्दी कमेंट में लिखते जाओ जो जो मैं पूछ रही हूँ, फटाफट फटाफट, क्योंकि ये सब चीजें यहाँ बताने वाली नहीं है, ये हम सब पढ़कर आए हैं। जल्दी बच्चों आगे चलते हैं, ठोस और द्रव, यानी ठोस में द्रव का तो क्या, जल में घुला हुआ ग्लूकोज। अभी इस चीज की आपको बहुत जरूरत है, जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं ना उनको ग्लूकोन डी मिलाकर पानी पीना चाहिए ताकि ज्यादा जोश और उमंग रहे और बहुत ही ध्यान लगाकर मन लगाकर पढ़ सकें जी। अगला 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 जल्दी, ठोस विलयन, गैस ठोस, बताओ जी, हाइड्रोजन का पैलेडियम में, बच्चों पता है ये आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है हाइड्रोकार्बन वाले चैप्टर में, वहां पर आपने देखा था कि कोई भी धातु होती है, धातु के मध्य रिक्त स्थान पाए जाते हैं, उन रिक्त स्थानों में हमेशा अधातुएं गैसों के रूप में रहती हैं। अंडरलाइन करें इस बात को कि अधातुएं धातुओं के मध्य रिक्त स्थान में पाई जाती है क्योंकि उनका आकार छोटा होता है। ये एग्जाम में बहुत बार, नीट में बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये, राइट। तो पैलेडियम एक धातु है जिसके अंदर क्या है, हाइड्रोजन गैस, तो ठोस विलयन हो चुका है, ये भूलेंगे नहीं आप, अंडरलाइन जल्दी। द्रव का ठोस, पारे का सोडियम के साथ अमलगम, सोडियम अमलगम, राइट। कोई भी पार, पारा जब भी होगा किसी भी धातु के साथ वो नाम जुड़ जाएगा, सोडियम तो सोडियम अमलगम, पोटेशियम तो पोटेशियम अमलगम, राइट बच्चों जल्दी ध्यान दें। अमलगम एक पेस्ट होता है जो सोडियम धातु और पारे के साथ मिलकर बनाया जाता है। Last but not the least, ठोस ठोस का विलयन क्या होता है, ठोस ठोस में क्या होता है भाई, ठोस का ठोस में तांबे का सोने में विलयन। अपन सब गोल्ड के बड़े शौकीन हैं, ऑफ कोर्स इंडियंस को बहुत वो होता है, शौक होता है कि भाई हम लोग क्या करें, इंटरेस्ट बहुत है ना गोल्ड पहने ही, तो उसमें प्योर सोना थोड़ी होता है, वो इतना सॉफ्ट होता है कि अपन उसको पहन नहीं सकते, इसलिए उसमें तांबा मिलाया जाता है, पीतल मिलाया जाता है, तब जाके वो पहनने जैसा होता है। तो अब याद रहेगा ना ठोस का ठोस में क्या, तांबे और सोने का विलयन। चलो जी बच्चों, फटाफट इसका एक स्क्रीनशॉट मारो, फटाफट देखो बात समझ में आ गई होगी। चलिए जी, अगर आ गई है तो कमेंट में फटाफट यस मैम यस मैम लिख दे। चलते हैं आगे, अपना अगला टॉपिक क्या है जी? विलयनों की सांद्रताओं को व्यक्त करना। विलयनों की सांद्रताओं को व्यक्त करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके कुछ टॉपिकों के बारे में अध्ययन कर लेते हैं। बेटा पता है क्या है कि अपन कोई भी चीज पढ़ते हैं ना तो उसमें बहुत सारे सब पार्ट्स होते हैं ना, बहुत सारे उसके भाग होते हैं। तो ऐसा नहीं कि वो बहुत बड़ा चैप्टर है या बहुत बड़ा टॉपिक है, नो, उसको अलग-अलग करके समझाया गया ताकि बच्चों को पढ़ने में आसानी रहे। इसीलिए आपको भी ये सब चीजें छोटी-छोटी बातें अच्छे से पढ़नी है, ओके। तो सांद्रता मतलब मात्रा, सांद्रता मतलब क्या होती है? मात्रा होती है। क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों? मात्रा। अब मात्रा यानी कि जो कोई भी वस्तु के अंदर उसकी वैल्यू है, मात्रा है, वो कैसे हो सकती है? तो आप सब जानते हैं मात्राओं को जब व्यक्त करते हैं तो द्रव्यमान में हो सकता है, यानी किलोग्राम ग्राम में हो सकता है, लीटर मिलीलीटर में हो सकता है, राइट। तो ये सब मात्राओं को व्यक्त करने के लिए उसको बताया जाता है। सेकंड थिंग, अगर बहुत ही छोटा है सॉल्यूशन में विलय और विलायक में विलय की मात्रा बहुत कम है तो उसे हम पार्ट पर मिलियन में भी व्यक्त कर सकते हैं। ऐसे टॉपिक्स यहाँ पर अपन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो इसके अंदर आएगा वो क्या है आपका द्रव्यमान प्रतिशत। अभी मैंने बताया कि ग्राम के बारे में, मिलीग्राम के बारे में अपन किसी भी वस्तु को माप सकते हैं। सेकंड अपन पढ़ेंगे आयतन प्रतिशत। आयतन प्रतिशत मतलब क्या, जिसके अंदर अपन किसी भी द्रवीय पदार्थ को जनरली मिलीलीटर लीटर में व्यक्त करेंगे तो वो किस तरह से मापा जाएगा। थर्ड अपन पढ़ेंगे आयतन, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत, सही है। तो द्रव्यमान आयतन प्रतिशत में अपन दो ऐसे ए, कोई सॉल्यूशन लेंगे जिसके अंदर अपन सॉलिड पदार्थ भी लेंगे और लिक्विड भी लेंगे, तो दोनों को एक साथ लेकर के उसका मापन कैसे किया जा सकता है, उसकी सांद्रताओं को कैसे व्यक्त किया जा सकता है, वो डिस्क्राइब करेंगे। उसके बाद में अगर विलय पदार्थ छोटा हो, सॉरी मात्रा में कम हो विलय की मात्रा, तो पार्ट्स पर मिलियन के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद में अपन क्या पढ़ेंगे, उसके बाद पढ़ेंगे मोल अंश, और उसके बाद मोल अंश के बाद में मोलरता, एंड लास्ट थिंग इज क्या पढ़ेंगे आप, मोललता। ओके, तो ये थे आपके सब टॉपिक्स जो इस मेन टॉपिक के अंदर पढ़ाए जाएंगे। आज जो है अपन क्या पढ़ेंगे, आज अपन इन तीनों टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे, द्रव्यमान प्रतिशतता, आयतन प्रतिशतता, द्रव्यमान आयतन विथ एग्जाम्पल कि क्वेश्चन कैसे आता है सूत्र के साथ। तो लास्ट तक बने रहो ताकि ये सब बातें समझ में आए। इसमें से एक न्यूमेरिकल कंफर्म आता है, तो थोड़ा सा धैर्य करके बेटा अच्छे से पढ़ते रहो। ओके, फटाफट फटाफट कमेंट में लिखते जाओ यस मैम समझ में आ रहा है तो। तो चलते हैं जी अपना पहला टॉपिक जो अपन आज क्या पढ़ने वाले हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, द्रव्यमान, द्रव्यमान प्रतिशतता, जिसे W अपॉन W भी कहा जाता है। ध्यान दो, द्रव्यमान, द्रव्यमान प्रतिशत। द्रव्यमान मतलब इसका भी भार आएगा कोई ना कोई, और भार किसका होगा? विलय का, और किसका होगा? विलायक का, हाँ या ना? प्रतिशत मतलब सौ भार भाग में हो तो वो प्रतिशत। शब्दों के अर्थ समझ में आए या नहीं, फटाफट बताओ, शब्दों के अर्थ समझ में आए नहीं। द्रव्यमान का मतलब होता है भार, सही है, और भार जो है वो विलय का भी होगा, विलायक का भी होगा, विलयन तो दोनों से मिलकर बन ही गया, और प्रतिशत मतलब वो किसी भी सौवें भाग में उपस्थित हो। ओके, मेरे हिसाब से मीनिंग समझ में आ गया। तो अब चलते हैं अपन सबसे पहले इसकी क्या देखते हैं, परिभाषा। परिभाषा क्या है, परिभाषा को अपन कैसे देख सकते हैं? तो परिभाषा क्या होती है, किसी भी विलयन के सौ भार भागों में उपस्थित विलय के भार भागों की संख्या, राइट। क्या है परिभाषा? परिभाषा यह कहती है कि किसी भी विलय के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ भार भाग में उपस्थित है। जैसे अपने पास एक पात्र है राजा, बिल्कुल, इसके अंदर कितने हैं बेटा, कितना भाग है, सौ है, यानी सौ ग्राम है या किलोग्राम है, जो इच्छा वो मान लो, ले लिया सौ किलोग्राम ग्राम, आ गई बात। उस ग्राम में आपके पास ये तो विलयन है, तो विलयन है, बिल्कुल जी बिल्कुल। अब इसमें क्या है, अपन क्या डालेंगे, विलय। तो इसके भी कोई भाग होंगे ना, भार भाग होंगे, मतलब कि उसका कोई ना कोई वेट होगा। तो वो जब मिल जाता है तो अपन उसका क्या ज्ञात कर लेते हैं मेरे राजा बच्चों, क्या ज्ञात कर लेते हैं, द्रव्यमान, द्रव्यमान प्रतिशत ज्ञात कर लेते हैं। फटाफट स्क्रीनशॉट मारो, देखो बात समझ में आ गई है तो ये परिभाषा आपको याद होनी चाहिए। मैं एक बार फिर बोल रही हूँ, द्रव्यमान प्रतिशत की परिभाषा क्या होती है? द्रव्यमान प्रतिशत की परिभाषा होती है किसी भी, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेना, किसी भी विलय के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ भार भाग में उपस्थित होती है। राइट, हो गया स्क्रीनशॉट। तो चलते हैं आगे की ओर। अब चलते हैं अपन सूत्र।
कहते हैं सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट है। सूत्र में क्या लिखा जाता है, अपन क्या लिखते हैं, तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि अपने पास कोई भी अवयव होगा, यानी कि कोई भी पदार्थ अपने पास होगा, उस पदार्थ में विलय होगा और क्या होगा, विलायक भी होगा। होगा विलय और विलायक दोनों होंगे। विलय और विलायक जब आप लिख रहे हैं तो ये दोनों मिलाकर विलयन बना दिया। ठीक बात है जी, बिल्कुल ठीक बात है। ये हो गया विलयन। अब ये अवयव, इसके जो भाग हैं उन्हें हम अवयव कहेंगे। तो उन अवयवों का द्रव्यमान, यानी अपने पास विलय है उसका द्रव्यमान, फिर इन दोनों को मिलाकर विलयन का द्रव्यमान गुणा सौ। सौ क्यों? क्योंकि हम उसका क्या कर रहे हैं, प्रतिशत ज्ञात कर रहे हैं। राइट बच्चों, तो ये फॉर्मूला आपको समझ में आ गया होगा। फिर से मैं बता रही हूं, द्रव्यमान प्रतिशत हो, आयतन प्रतिशत हो, जो भी प्रतिशत आपको ज्ञात करना है, हमेशा किसी भी विलय के या कहें जिसकी मात्रा कम है उसके अंदर किसका भाग देना है, पूरे विलयन में उपस्थित घटकों का पूरा भाग दिया जाएगा और उससे किससे गुणा किया जाएगा, सौ से गुणा किया जाएगा। राइट बच्चों, बात समझ में आ गई होगी। ये फॉर्मूले का भी फटाफट स्क्रीनशॉट मारो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, जल्दी। डन। आगे चलते हैं, अपन देखते हैं अपना अगला टॉपिक। अब हम करेंगे उदाहरण पर चर्चा। राइट, उदाहरण पर चर्चा करेंगे तभी फॉर्मूला जो लिखा गया है वो समझ में आएगा। ओके डन। तो ये रहा आपका फॉर एग्जाम्पल। एग्जाम्पल क्या है, यदि एक सौ हजार ग्राम विलयन में ग्लूकोज की मात्रा कितनी, अंडरलाइन कर देना भाई, मैं गोला बना रही हूं तुम अंडरलाइन कर लेना, तथा जल की 900 ग्राम है, तो इस विलयन की द्रव्यमान प्रतिशतता क्या कीजिए, ज्ञात सांद्रता कितनी होगी। ध्यान दो बच्चों, ये क्या कह रहा है, ये अपने से क्या क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि आपके पास क्या है भाई, आपके पास एक विलयन है। जरा ध्यान देना, मैं एक पात्र बना रही हूं यहाँ पर, ये सॉल्यूशन है, प्यारे बच्चों जल्दी जल्दी ध्यान देना, जिसके अंदर कितना विलयन है, जिसका मान कितना है, सांद्रता कितनी है, 100 ग्राम। ठीक बात है, लिख दिया भाई। इसमें ग्लूकोज की मात्रा, इसके अंदर कितने घटक हैं, दो, एक तो है विलय और एक क्या है, विलायक। ठीक जी, विलय कितना राजा, कितना बेटे, विलय की मात्रा कितनी, अब पता नहीं मैडम विलय कौन सा पता है, सही है, ये तो क्या बात है, बताओ जल्दी कमेंट में क्या है विलय। ग्लूकोज की कितनी 100 और जल की कितनी 900, कौन ज्यादा? मैंने स्टार्टिंग में बताया था क्या कि जिसकी मात्रा ज्यादा वो विलायक, तो विलायक 900 ग्राम, विलय 100 ग्राम। सही है, बोलो जी बोलो, फटाफट बोलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों बोलो। आ गई बात समझ में? आइए जी, तो अब अपन देखते हैं कि अपने पास विलय और विलायक क्लियर है। तो अपने पास फॉर्मूला क्या था, विलय की ग्राम में मात्रा 100 ग्राम, विलयन कितना जी, ये सॉल्यूशन ही तो है पूरा, 1000 इंटू 100। बात समझ में? फटाफट आंसर निकाल के बताओ जी बच्चों, क्या आंसर आया है, जल्दी फटाफट बताएंगे मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, जल्दी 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 कमेंट में बताओ। क्या बात है, सबका आंसर सही आ रहा है। कितना आया भाई? एक दो एक दो एक एक, कितना जी? दस प्रतिशत। यस और नो? राइट बच्चों, बिल्कुल जी बिल्कुल, सबका आंसर सही है। इसका मतलब सब ध्यान लगाकर पढ़ रहे हैं, ऐसे ही पढ़ते जाओ बच्चों, भविष्य सुरक्षित है। चलिए जी अगला अपन लेते हैं, ये बात क्लियर। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो प्लीज ले ले, फटाफट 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 ले लिया। चलो अगला टॉपिक क्या है, अगला टॉपिक अपन चलते हैं, आता है आयतन प्रतिशत। आयतन प्रतिशत क्या है? आयतन, आयतन प्रतिशत जिसे वॉल्यूम अपॉन वॉल्यूम भी कहा जाता है। आयतन प्रतिशत, आयतन क्या होता है? अगर कोई पदार्थ द्रवीय माध्यम में है तो अपन उसका विलय विलायक हमेशा किसमें मापा जाएगा? आयतन में, यानी कि मिलीलीटर या लीटर में मापा जाएगा। राइट बच्चों, बिल्कुल। तो आयतन में अपन लेते हैं ना एमएल में या फिर लीटर में, तो ये विलय के लिए, ठीक है, विलायक के लिए।
दोनों को मिलाएं तो विलयन। ओके जी, बिल्कुल, आओ जी आओ, बिल्कुल। अब अपन करते हैं इसकी परिभाषा पर बात। परिभाषा मतलब क्या? वहां क्या था? किसी भी विलय के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ भार भाग में है। तो यहाँ क्या लिखेंगे? किसी भी विलय के आयतन की वह संख्या जो विलयन के सौ एमएल भाग आयतन में उपस्थित है। हाँ या ना? बात समझ में आई या नहीं? देखिए तो जरा स्क्रीन पर परिभाषा कुछ इस प्रकार है। क्या है जी? किसी विलयन के सौ आयतन में घुले हुए विलय के आयतनों की संख्या को आयतन प्रतिशतता कहते हैं। परिभाषा क्लियर है सब बच्चों को? अगर यस तो कमेंट में फटाफट लिख दीजिए। परिभाषा बच्चों आनी चाहिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि परिभाषा एग्जाम में आती है, नहीं, पर परिभाषा आएगी तो फॉर्मूला आएगा, फॉर्मूला आएगा तो न्यूमेरिकल आएगा, राइट? तो कड़ी से कड़ी जोड़नी पड़ेगी ना। चलते हैं आगे, ये परिभाषा क्लियर। अब आते हैं अपने सूत्र पर। सूत्र क्या कहता है? सूत्र कुछ इस प्रकार है। क्या है सूत्र? सूत्र ये कह रहा है कि अवयव का आयतन, राइट? अभी मैंने बताया था ना, अपने पास एक पात्र है जिसके अंदर अपन ने द्रवीय विलयन लिया हुआ है, ले लिया। अब ये द्रवीय विलयन में आप देखो कि इस पूरे का कोई ना कोई तो क्या होगा, आयतन होगा एमएल में, उसके अंदर विलय और क्या होंगे मेरे प्यारे बच्चों, विलायक होगा। मैम विलायक बार बार आ रहा है, विलय बार बार, अब तो हमें याद हो गया है, हो गया है ना? बिल्कुल जी बिल्कुल। तो विलय और विलायक इनको भी अपन किस में ही लेंगे, इनको भी अपन एमएल में ही लेंगे या फिर लीटर में भी ले सकते हो। ठीक है जी, ओके जी। चलिए, तो फॉर्मूला क्या कहता है? अवयव का आयतन बटा विलयन का आयतन गुणा सौ। फटाफट स्क्रीनशॉट मारो, इससे अगला न्यूमेरिकल होना है या यूं कहूं उदाहरण होना है। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, फटाफट फटाफट फटाफट। राइट, ले लिया जी, ओके। अब चलते हैं उदाहरण जो आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। क्या है स्क्रीन पर, क्या लिखा है, ध्यान से पढ़ो।
पांच एम एल एथिल अल्कोहल तथा बीस एम एल जल। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए। एक पात्र लो फटाफट जल्दी सब। देखो मैं हर एक एग्जाम्पल को डायग्राम से क्यों समझा रही हूँ, क्योंकि डायग्राम से समझोगे तभी आपको वो चीजें ध्यान में रहेगी। याद करने का मैं नहीं कह रही हूँ, समझ में आने चाहिए बस, याद करना ही नहीं है। समझ में आ गया वो याद है बेटा, रटना नहीं है। ओके, तो अपने पास ले लिया भाई एक सॉल्यूशन है। अब ये क्या कह रहा है, इसके अंदर क्या है बच्चों, ध्यान दो, विलय है क्या? यस। विलायक है क्या? यस। इसमें बताने वाली तो कोई बात ही नहीं है, ये तो अपने को पता ही है, है ना। विलय और विलायक पता है ना, ठीक है। ये पूरा दोनों को मिलाए तो क्या है ये विलयन, ठीक है, विलयन। विलायक और विलय का मान जरा बताएंगे भाई बच्चों, कौन कम कौन ज्यादा, कौन कम कौन ज्यादा? जल ज्यादा कितना? बीस एम एल। पांच एम एल कौन? Ethyl alcohol, right. Ethyl alcohol formula क्या होता है बच्चों? C two H five O H. अब वाटर का तो बता दो भाई, इतने तुम होशियार हो मेरे राजा बच्चों। बिल्कुल जी। तो चलो भाई चलते हैं। अपना फॉर्मूला कहता है कि अवयव विलय के आयतन कितना, कितना है भाई? पांच। विलयन दोनों को जोड़ दो, कितना आया? पच्चीस। हाँ या ना? ये हो गया पच्चीस एम एल। यहाँ क्या आया? ये भी एम एल में है, ये भी एम एल में है, यहाँ तो हंड्रेड है ही, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, प्रतिशत में निकाल रहे हैं, तो हंड्रेड लगाना जरूरी है। पच्चीस को सौ चार बार, आंसर आया जी बीस एम एल। कि सबके आ गया क्या? हाँ जी बिल्कुल, क्या बात, अरे वाह, सबका आंसर सही है। Very good very good, I am proud of you, very good मेरे बच्चों। तो ये हो गया न्यूमेरिकल, दोनों टॉपिक सबको क्लियर हो गए। तो फटाफट कमेंट में लिखो यस मैम। चलते हैं आगे, अपना अगला टॉपिक है क्या? अगला टॉपिक है द्रव्यमान आयतन प्रतिशत। द्रव्यमान आयतन प्रतिशत क्या है, इसकी परिभाषा क्या है, तो फटाफट देखेंगे। उससे पहले क्या, उससे पहले शब्दों के अर्थ। यहाँ पर अपन देखेंगे कोई भी ग्राम या फिर किलोग्राम या मिलीग्राम, आयतन एमएल में चेक करेंगे, प्रतिशतता तो सौ में होती ही है।
यस यस यस, तो चलते हैं अब हम परिभाषा की ओर। परिभाषा क्या है? परिभाषा कहती है कि कोई भी विलय के भार भागों की वह संख्या जो 100 आयतन विलयन भाग में उपस्थित है। मैडम इतनी हार्ड हार्ड परिभाषाएं कैसे याद होगी? कोई दिक्कत नहीं, याद करनी भी नहीं है। मैं शब्द से परिभाषा अभी बना लेती हूँ, पीछे भी बनाई, इस बार और, अब आगे आपको खुद से बनानी है, ठीक है। लास्ट बार बता रही हूँ। द्रव्यमान पहले लिखा है ना, तो भार में व्यक्त होगा, और पहले जो लिखा है उसको अपन विलय मानेंगे, ठीक है। हमेशा ही याद रखो, विलय फिर विलय, तो विलय के भार भागों की संख्या, तो द्रव्यमान हो गया। अब आगे है आयतन, तो आयतन के लिए क्या बोलेंगे? विलयन के आयतन भाग में उपस्थित है, वही उस विलयन का, उस विलय की क्या कहलाता है? आयतन प्रतिशतता कहलाता, द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता कहलाता है। बात समझ में आ गई? अब तो क्लियर, अब कोई डाउट नहीं। यस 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 मेरे बच्चों, तो परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। क्या है जी? 100 एम एल विलयन में किसी भी विलय की घुली हुई ग्राम में मात्रा द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कहलाता है। ओके, आ गई ना? अब तो याद हो गई, अब तो जरूरत भी नहीं है, रटने की जरूरत भी नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो फटाफट बस स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप लोग नोट्स में प्रॉपरली इसको लिख सकें, राइट। फटाफट लो, देखें जल्दी जल्दी। ओके जी, चलो अब अगला सूत्र क्या है? सूत्र है द्रव्यमान आयतन प्रतिशत का विलय का ग्राम में भार बटा विलयन का आयतन एमएल में इंटू हंड्रेड। सूत्र बहुत इजी है, परिभाषा जिसको समझ में आई वो सूत्र खुद ही बना लेगा। द्रव्यमान तो भार भाग विलय का ऊपर लिख दिया, विलयन आयतन में तो आयतन में नीचे लिख दिया, गुणा सौ आयतन सब क्या कर रहे हैं, प्रतिशत निकालना है तो इंटू हंड्रेड कर दिया। बात समझ में आ गई होगी। पीछे दो अपन ने बहुत ही क्लियरली डिस्क्राइब किया है, इसलिए आपको बात समझ में आ जानी चाहिए। अब ये जो लास्ट वाला उदाहरण है वो आप सब बच्चे खुद करेंगे, जो कि आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, क्या है? 50 एम एल जलीय विलयन में 5 ग्राम नमक मिला हुआ है, तो नमक का द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कितना होगा? जल्दी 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 फटाफट खुद करना है, अब मैं नहीं बता रही, बस बहुत बता दिया, तीन दोनों टॉपिक के बता दिए ना, अब फॉर्मूले से तो बता रही थी, अब आप खुद करेंगे। जल्दी बताओ कमेंट में, जल्दी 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 जल्दी।
बच्चे कह रहे हैं मैम थोड़ा सा हेल्प कर दो। अरे थोड़ा क्यों, मैं पूरा हेल्प कर रही हूँ, मैं आप लोगों के साथ हूँ, पर कार्य आपको करना है, है ना? सही है, जैसे श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा था ना कि मैं तेरे साथ खड़ा हूँ पर चलना तुझे ही पड़ेगा, वैसे ही हम आपके साथ हैं पर लिखना पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा। चलिए जी चलिए, जल्दी चलते हैं। 50 एम एल जलीय विलयन, भाई आओ एक पात्र ले लें, उस पात्र में क्या कर लें, एक सॉल्यूशन यानी एक विलयन ले लें। विलयन में क्या है, ये 50 एम एल, ठीक है, 5 ग्राम क्या मिला हुआ है इसमें, नमक, ठीक है जी। द्रव्यमान आयतन निकालो भाई, ये विलयन है, ये विलय है, तो अब क्या होगा, पांच बट्टे पचास गुणा सौ, कट कट कट, कितना आया आंसर, दस प्रतिशत। यस, सबका आंसर सही, very good very good very good very good मेरे बच्चों, आप सच में बहुत होशियार हैं और इतना मन लगाकर पढ़ रहे हैं कि मुझे खुद को लग रहा है कि सही में एक आध टॉपिक और एक्स्ट्रा में करा दिया जाए, लेकिन नहीं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा, ताकि आप रिदम में रहें, आप बोर ना हों, इसलिए आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। जितने भी टॉपिक्स आज मैंने कराए मेरे प्यारे बच्चों, ये आपको क्लियर होंगे। तो आज जितना भी मैंने पढ़ाया है वो सब आज आप अपने नोट्स में लिखेंगे, साथ ही इनके न्यूमेरिकल्स जो आए हुए हैं उनको भी देखेंगे। ये चैप्टर पूरा होने के बाद में मैं लास्ट ईयर जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उन सब क्वेश्चंस को भी करवाऊंगी, लेकिन उसके लिए आपको कंटिन्यू क्लास में आना होगा, तभी टॉपिक समझ में आएगा। तो फटाफट चलते हैं, अपन देखते हैं आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं, फटाफट आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि आज हम क्या पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, आज अपन अपना टॉपिक जो है वो अगला टॉपिक वो डिस्कस करेंगे, जिसमें क्या है, पार्ट्स पर मिलियन, है ना, पीपीएम, इसको डिस्कस करेंगे, राइट। उसके बाद अपन देखेंगे कि सेकंड पार्ट, फर्स्ट तो समझ में आ गया, सेकंड पढ़ेंगे मोलरता, थर्ड पढ़ेंगे मोलरता, और फोर्थ उन सबको प्रैक्टिस में लाएंगे कि हम लोग जो भी टॉपिक्स पढ़े हैं उनके क्वेश्चंस जो एग्जाम में आने वाले हैं वो हल कर सकते हैं या नहीं, राइट। तो चलो बिना टाइम को वेस्ट किए, क्योंकि आप लोगों का समय बहुत कीमती है, फटाफट अपने टॉपिक पर आते हैं। और आज का अपना टॉपिक क्या है, सबसे पहले पार्ट्स पर मिलियन, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है पीपीएम।
बेटा ये क्या है? आप सब सोच रहे होंगे, है ना, कि मैम कल जो पढ़ा लास्ट क्लास में वो क्या था और आज आप क्या पढ़ा रही हैं? कुछ नहीं, थोड़ा ध्यान से सुनो, सुनोगे ना? बिल्कुल। देखो, अपन ने सॉल्यूशन लिया था, सॉल्यूशन में क्या था? विलय और विलायक थे ना? बिल्कुल। आप किसी भी सॉल्यूशन को बनाने के लिए दो घटक चाहिए, एक घटक की मात्रा बहुत ज्यादा है और उसकी तुलना में जो दूसरा घटक है उसकी मात्रा कम है। मैं अभी वो डिफाइन नहीं कर रही हूँ कि मैं विलय ले रही हूँ, विलायक ले रही हूँ, नो, हम सिंपल ही दो शब्द यूज कर रहे हैं कि दो पदार्थ है जिसमें एक की मात्रा ज्यादा है और एक की कम है। एक की बहुत ज्यादा कम होने के कारण अपन उस सॉल्यूशन को, सॉल्यूशन में उपस्थित घटकों को कैसे मापें, किस तरह से उसका मापन किया जाए, या यूं कहूं कि उसकी सांद्रता को कैसे व्यक्त करूं। तो हमारे साइंटिस्ट ने एक नया कॉन्सेप्ट दिया जिसे हम लोग माप सके और किस वजह से माप सके, वो मात्रक सूत्र क्या था, या यूं कहूं वो मेथड क्या था। वो था पार्ट्स पर मिलियन, जिसकी परिभाषा अपन क्या कह सकते हैं, परिभाषा को कैसे बोलेंगे। आपने लास्ट क्लास में देखा था ना कि हम लोग जो परिभाषा है उसे याद नहीं कर रहे थे, हम उसको समझ रहे थे, राइट। बहुत मात्रा, दो घटकों में से एक की मात्रा ज्यादा और एक की बहुत कम है, तो ज्यादा मात्रा मतलब कितनी? ज्यादा मतलब अगर आपके पास विलय की मात्रा बहुत कम और विलायक की मात्रा यानी कि सॉल्वेंट की जो मात्रा है वो ज्यादा हो, ज्यादा कितनी? दस की घात छह, राइट। अगर दस की घात छह भाग में कोई विलय पदार्थ मौजूद हो बहुत कम मात्रा में, तो आप उस विलयन की कंसंट्रेशन या सांद्रता को किसमें मापेंगे? पार्ट्स पर मिलियन में, जिसकी परिभाषा ये रही। परिभाषा क्या कह रही है बच्चों? किसी विलय पदार्थ के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के 10 लाख भार, 10 की घात 6 भार भाग में उपस्थित हो, उसे पीपीएम या पार्ट्स प्रति मिलियन कहते हैं। परिभाषा समझ में आ गई? फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे बच्चों, राइट। क्लियर हो गया ना? जब भी पीपीएम की बात आए तो दिमाग में ये ध्यान रखो कि जब कोई विलय बहुत कम हो किसी विलायक में, तो हम वहां पर सांद्रता को किस मेथड से ज्ञात करते हैं? पार्ट्स पर मिलियन। अब हम चलते हैं इसके फॉर्मूले की तरफ। भाई फॉर्मूला क्या है, सूत्र क्या होगा? तो सूत्र कुछ इस प्रकार है। अवयव के, अवयव के भागों की संख्या, विलयन में उपस्थित सभी अवयवों के कुल भागों की संख्या गुणा दस की घात छह, अवयव के भागों की कुल संख्या। मतलब आपने क्या किया, आपने एक पात्र लिया। क्या किया बच्चों, एक पात्र लिया, ले लिया। अब उस पात्र में आपने घटक डाल दिए ए और बी डाल दिए। ए और बी मिलकर के क्या बन गया, एक ए बी सॉल्यूशन तैयार है भाई, विलयन बन गया। अब इस विलयन में अवयव के भागों की संख्या और विलयन में उपस्थित सभी अवयव मतलब जिसकी मात्रा कम, जिसका मतलब विलय, राइट। तो विलय की मात्रा ऊपर लिखी जाएगी, यानी विलय मान लो ये ए जो है वो विलय है, बी जो है वो विलायक है और ए बी क्या है, विलयन है। ये आपका विलायक है, ठीक बात है। और ये अपना क्या है बच्चों, विलयन। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम यस मैम लिख दे जल्दी, फटाफट फटाफट कमेंट करें देखें। ओके डन, चलते हैं आगे। तो अब इसकी मात्रा क्या है, बहुत कम है, बहुत कम है, राइट। तो बहुत कम है, इसकी वजह से अपन इसके मान को कहाँ रखेंगे, यहाँ ऊपर। फिर विलयन में जितने भी घटक हैं उनको कहाँ रखेंगे, उसके भाग में। फिर कितने भाग में मौजूद है, दस की घात छह, राइट। चलो जी चलो, बात समझ में आ गई सभी बच्चों को, तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके ले लिया जी। चलिए अब चलते हैं हम आगे, अब देखते हैं उदाहरण। उदाहरण आपके सामने कुछ इस प्रकार है। क्या है, क्या कह रहा है, ध्यान दो। ये कह रहे हैं कि कोई भी जल कठोर है। आप सबने, आप तो ट्वेल्थ में हैं तो इलेवेंथ पढ़कर ही आए हैं, आए हो ना इलेवेंथ पढ़कर, यस और नो? यस बिल्कुल। इलेवेंथ में कुछ विधियां थी कठोर जल के शुद्धिकरण की, राइट। वहां कैल्शियम, सोडियम कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट की अशुद्धियां थी, उनको अपन शुद्ध कर रहे हैं। तो एक विधि थी परम्यूटेड विधि, राइट, कठोर जल को शुद्ध करने की। कुछ ऐसा ही अगर अपने पास कठोर जल है तो उसमें अशुद्धियां तो है, इसने भी लिखा है भाई, वो अशुद्धि क्या है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट के कारण 16.7 ppm है।
जल की कठोरता, कठोरता किसकी वजह से है? कैल्शियम बाइकार्बोनेट की वजह से। अब ये तो केवल इतना ही है और इसका अभिप्राय ये है कि ये 16.7 ग्राम कैल्शियम बाइकार्बोनेट किसमें मौजूद है। जरा ध्यान देंगे मेरे प्यारे बच्चों, दस की घात छह, दस की घात छह यानी कि दस लाख भार भाग में उपस्थित है। यानी कि अपने पास जो सॉल्यूशन है उसमें कैल्शियम बाइकार्बोनेट की जो मात्रा है, या यूं लिख दे एक पात्र है जिसमें दस की घात छह विलयन भरा हुआ है, उसके अंदर अपने पास कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कितनी मात्रा में मौजूद है, कितनी मात्रा में, 16.7 ग्राम मात्रा में मौजूद। तो बहुत कम नहीं हो गया, बहुत कम। इसलिए इसकी सांद्रता किसमें मापा जा रहा है, पीपीएम में, राइट। चलिए जी आगे अब हम शुरू करते हैं अपना अगला पॉइंट। क्या है, ये कह रहे हैं कि आपके पास, ये कह रहे हैं कि इस प्रकार वायु में विषैली गैसों की मात्रा पीपीएम में प्रदर्शित करते हैं। ये क्यों कह दिया इसने बच्चों, वायु में बहुत सारी गैसें हैं, राइट, कोई दो राय नहीं, उसमें विषैली गैसें भी है, अच्छी गैसें भी है। अब सोचो अगर विषैली गैसों का मान ज्यादा हो जाता, उसकी संख्या मात्रा ज्यादा हो जाती, तो हम लोग जीवित कैसे रहते, हम सांस कैसे ले पाते, हम ऑक्सीजन कैसे ले पाते, नहीं पॉसिबल था ना। इसलिए उनका अनुपात कुछ ऐसे ही रखा गया है, राइट। तो वहां पर विषैली गैसों का मान शुद्ध गैसों की तुलना में बहुत कम है, इसलिए इसको भी किसमें मापा जाएगा, ppm, parts per million, right. बात समझ में आ गई। अगला टॉपिक कह रहा है कि 10 ppm नाइट्रस ऑक्साइड गैस का अभिप्राय है 10 ग्राम नाइट्रस ऑक्साइड में 10 की घात 6 ग्राम वायु में उपस्थित है, यानी इसका मान भी बहुत कम हुआ ना। तो अब तो सबको समझ में आ गया कि पार्ट्स पर मिलियन क्या है। इन शॉर्ट वन लाइन में अगर बोला जाए तो किसी भी विलयन में विलय की मात्रा अत्यंत कम हो तो उसकी सांद्रता को मापने के लिए जिस किसका जिस विधि का उपयोग किया जाता है, जिस मेथड को लिया जाता है, वो पार्ट्स पर मिलियन होता है, राइट। तो चलते हैं आगे, अगला टॉपिक क्या है, मोलरता, राइट। अब मैं मोलरता आ गया, पहले पार्ट पर मिलियन पढ़ा दिया, ये ये भी क्या है, सांद्रता को मापने की यूनिट ही है। बच्चों मोलरता शब्द क्या, मोलरता भी सांद्रता के लिए की जाती है, यूनिट जो है उसकी ही ज्ञात की जाती है। तो हम मोलरता की परिभाषा को कैसे व्यक्त करेंगे? परिभाषा मीन्स क्या, ध्यान देंगे कि मोलरता शब्द जो है उसमें बहुत सारे रहस्य छुपे हैं। क्या वो कहता है कि कोई भी सॉल्यूशन हो, अगर एक लीटर है तो उसमें जो विलय की मात्रा है उसको जब ज्ञात किया जाता है, उसकी सांद्रता को ज्ञात किया जाता है, तो जो मान प्राप्त होता है वही उस विलयन की क्या कहलाती है, मोलरता कहलाती है। यानी परिभाषा क्या है? परिभाषा कुछ इस प्रकार है, एक लीटर विलयन में उपस्थित विलय के मोलों की संख्या उस विलयन की मोलरता कहलाती है। कैसे? बहुत ही सिंपल। आप एक पात्र लेंगे और उसके अंदर क्या करेंगे मेरे प्यारे बच्चे, लिखेंगे वन लीटर, लिख दिया। एक लीटर विलयन में उपस्थित क्या, विलय के मोलों की संख्या, हाँ या ना? क्या कहते हैं इसको? मोलरता कहते हैं, उस विलयन की मोलरता। बिल्कुल याद नहीं करना है, केवल समझना है। कैसे? देखो, एक पात्र लिया, अगर पात्र में एक लीटर सॉल्यूशन है, उसमें विलय कितने मौजूद हैं, विलय के मोलों की संख्या कितनी हो सकती है, तो अगर अपन वो ज्ञात कर लेंगे, यानी हमने क्या ज्ञात कर लिया, उस विलयन की मोलरता ज्ञात कर ली, राइट। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से देखें ताकि बात समझ में आ जाए, राइट। चलते हैं आगे, अब लिखते हैं सूत्र। सूत्र क्या है? सूत्र कुछ इस प्रकार है, मोलरता विलय पदार्थ की मोलों की संख्या बटा विलयन का आयतन लीटर में। ठीक बात है, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं बच्चों। विलय पदार्थ के मोलों की संख्या, आपने इलेवन में मोल कॉन्सेप्ट तो पढ़ाई है, मोलों की संख्या ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या था? किसी भी पदार्थ की ग्राम में मात्रा बटा उसका अणुभार, राइट। तो यहाँ पर भी अगर मोलरता ही ज्ञात करनी हो पर उस क्वेश्चन में मोल्स नहीं दिए हों, तो हम जो ग्राम में मात्रा दी है उसे हम क्या करेंगे, मोल्स में कन्वर्ट कर लेंगे, या फिर ग्राम में मात्रा जो दी है उसके अंदर उसको किससे डिवाइड कर देंगे, उसके अणुभार से, तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, मोल्स प्राप्त हो जाएंगे, राइट। तो हम इसको एक फॉर्मूले से और लिख सकते हैं, यानी दूसरा फॉर्मूला क्या लिख सकते हैं, विलय विलय की ग्राम में मात्रा बटा विलय का अणुभार गुणा विलयन का आयतन किसमें, लीटर में। राइट बच्चों, बात समझ में आ गई होगी। फिर क्या कर सकते हैं, सिमिलरली अपने पास ये सब हो पर लीटर में आयतन नहीं हो, मिलीलीटर में हो, तो अपन क्या करेंगे, वापस वही विलय की ग्राम में मात्रा बटा विलय का ही क्या, अणुभार। लिख दिया, क्या लिख दिया, विलय का ही अणुभार लिख दिया। अब अपन देखते हैं अणुभार इनटू आयतन किसमें है, एमएल में। तो अपन क्या करेंगे, इसको हजार से यहाँ गुणा कर देंगे। शायद बात समझ में आ गई है, सबको क्लियर हो जाना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। सुनेंगे ध्यान से। अगर मॉल्स में संख्या नहीं दी है, ग्राम में दी हुई है, तो आप इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। अगर आयतन लीटर में नहीं है, मिलीलीटर में है, तो आप इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, तभी आप नेक्स्ट जो मैं एग्जाम्पल कराने वाली हूँ उसको आप कर पाएंगे। फटाफट जल्दी से देखें, ये बात समझ में आ गई तो फटाफट कमेंट करते जाओ बच्चों कि यस मैम, हमको बात समझ में आ रही है। जल्दी जल्दी लिखेंगे। राइट हो गया। अब चलते हैं अपन आगे। अब क्या है जी, अब उदाहरण देखो। उदाहरण कुछ इस प्रकार हो, उदाहरण भी अलग तरीके से आया है। क्या कह रहा है जी, फटाफट प्रश्न देखो। दो लीटर विलयन में पांच ग्राम NaCl युक्त विलयन की मोलरता की गणना कीजिए, जबकि सोडियम क्लोराइड का आणविक भार इतना ग्राम प्रति मोल है। ध्यान दो, ध्यान किस बात पर। पहली बात तो आपको मोलरता ज्ञात करनी है। मोलरता ज्ञात करने का फॉर्मूला, विलय के मोलों की संख्या बटा विलयन का आयतन लीटर में। खत्म। अब देखो मोलों की संख्या, पर यहाँ तो विलयन में लीटर में तो है, लेकिन विलय किसमें है? ग्राम में। तो कौन सा फॉर्मूला फटाफट बताओ, फर्स्ट सेकंड और थर्ड में से, जल्दी फटाफट कमेंट में लिखो। वेरी गुड, सेकंड वाला फॉर्मूला, ओके डन। सेकंड वाला फॉर्मूला क्या था? विलय की ग्राम में मात्रा बटा विलय का अणुभार इंटू विलयन का आयतन लीटर में, राइट। तो अब इसको हल कैसे करेंगे जरा देखेंगे। सबसे पहले NaCl के मोल प्रति लीटर को निम्न तरीके से प्राप्त किया जा सकता है। मोलरता का फॉर्मूला क्या होता है? क्या होता है बच्चों फॉर्मूला? फॉर्मूला होता है विलय की किसमें, ग्राम में मात्रा बट्टा अणुभार किसका, विलय का ही, इनटू आयतन किसका, विलयन का, किसमें, लीटर में। ये सब मेरा बताया हुआ है, पीछे फॉर्मूले का आपने स्क्रीनशॉट भी लिया है, फिर फिर भी समझाने के लिए मैंने आपके सामने ये लिख दिया है। डन। अब देखो अपने पास पांच ग्राम, ग्राम में मात्रा, अणुभार ये रहा, लीटर में आयतन ये रहा। क्लियर। अब देखो तो आंसर क्या आएगा, 0.043 मोल प्रति लीटर। हाँ या ना, जल्दी कमेंट में लिखेंगे। बात समझ में आ गई है तो फटाफट कमेंट करते जाएंगे। क्लियर जी? अभी तो ये मैंने करा दिया है, लेकिन आगे जब प्रैक्टिस सेशन चलेगा ना, उसमें आपसे ही पूछूंगी क्या होना है, वहां हम नहीं करवाएंगे भाई, वहां आपसे ही करवाना है। ठीक है, फटाफट फटाफट देखिए जल्दी बच्चों स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके डन, चलते हैं आगे। मोललता, ओके अब चलते हैं मोललता की ओर। मोललता पीछे देखो, इसका आंसर आपको पता चल गया ना, ये रहा। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को भी? जल्दी जल्दी तो चलते हैं आगे। अगला टॉपिक क्या जी? मोललता। क्या है मोललता? देखो पार्ट्स पर मिलियन भी सांद्रता, मोलरता भी सांद्रता, अब मोललता भी सांद्रता। ये last but not the least, केवल और केवल सांद्रता ज्ञात करना या व्यक्त करने वाले टॉपिक्स जो हैं उसका ये लास्ट टॉपिक है जो अपना क्लियर करेंगे आज। ओके, मोललता क्या, बस थोड़ा सा और, ये क्या है?
मोलरता जब की तो वहां पर एक लीटर विलयन में देखा, पर मोललता में क्या होता है, एक केजी विलायक। थोड़ा सा यहाँ ध्यान देंगे, समझने वाली बात है क्या कि जब भी आप किसी द्रवीय सॉल्यूशन की बात करते हैं तो द्रव में द्रव लिया तो अपन उसकी नॉर्मलता को चेक करते हैं, लेकिन द्रवीय विलयन में ही एक घटक ठोस, तो वहां पर मोललता शब्द आएगा, ना कि मोलरता। डन, बात समझ में आ गई। यानी एक केजी विलायक में उपस्थित विलय के मोलों की संख्या उस विलयन की क्या कहलाती है, मोललता कहलाती है। परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। एक किलोग्राम वन केजी विलायक में किसी विलय की मोलों की संख्या को मोलरता कहते हैं। राइट, बात समझ में आ गई होगी। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, देखिए आपको ये बात समझ में आ जाए। राइट, चलो जी आगे बढ़ते हैं। अब लिखते हैं क्या सूत्र, मोललता का सूत्र क्या है? मोललिटी का सूत्र है, इसे अपन किससे व्यक्त करते हैं राजा? स्मॉल एम से, स्मॉल एम से, जबकि मोलरता को कैपिटल एम से। ओके ओके डन, बिल्कुल बात तो समझ में आ ही गई है। मोललता का फॉर्मूला है विलय के मोलों की संख्या बटा विलायक का भार ग्राम में। क्यों? क्योंकि हम क्या ले रहे हैं, ठोस चीज ले रहे हैं। क्लियर? अब चलते हैं अपन आगे दूसरा फॉर्मूला इसी में, विलय के मोल कैसे ज्ञात करेंगे। विलय के मोल अपन करते हैं विलय का भार बटा उसका अणुभार। क्लियर जी? ये अपन मोलरता में भी पढ़ के आए हैं, तो आपको अब तो आइडिया लग चुका है, है ना बच्चों? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप तो बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, वेरी गुड। चलते हैं आगे। अब क्या कह रहा है ये? ये कह रहे हैं कि अपने पास मोललता जो है उसमें क्या होता है, विलय का ग्राम में भार बटा अणुभार इंटू विलायक का भार केजी में। देखो वहां पर भी था लीटर में, फिर आया मिलीलीटर में, यहाँ भी ग्राम में भी हो सकता है और किलोग्राम में भी हो सकता है। राइट, तो फटाफट ये तीनों फॉर्मूले वैसे तो समझ में आए हुए हैं, इनमें कोई बड़ी बात नहीं है और समझ में नहीं आने वाली भी कोई बात नहीं है, फिर भी नहीं आया है, जितना भी आया है कमेंट में जरूर बताएं कि हमें मैडम समझ में आ गया है, राइट। जल्दी जल्दी बताओ भाई, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपके बहुत काम आने वाली चीजें हैं, राइट। चलते हैं आगे, आप चलते हैं एग्जाम्पल की ओर। इसका उदाहरण, मोललता का उदाहरण कुछ इस प्रकार है। उदाहरण भी अच्छे से आते हैं, देखो बिल्कुल यूं शरारतें करते हुए, है ना। पर मेरे बच्चे तो बहुत अच्छे हैं, इतना सिंसियरिटी से पढ़ रहे हैं। चलिए जी चलिए, क्या कह रहा है, एक मोल पर केजी KCl का जलीय विलयन। क्या मतलब हुआ, अपने पास एक सॉल्यूशन है, राइट। उस सॉल्यूशन में क्या है जी, ये है वन मोल प्रति किलोग्राम, यानी कि अपने पास एक केजी विलायक में विलय मौजूद है। कितने, देखो क्या लिख रहा है, एक मोल KCl में को वन केजी जल में घोला गया है। केजी विलायक, वन मोल, वन मोल का मतलब क्या, मोल का मतलब क्या कि उसमें उपस्थित किसी भी पदार्थ का उसका अणुभार, राइट, वो उसके एक मोल के बराबर होता है। कार्बन का एक मोल बराबर बारह ग्राम, सोडियम का एक मोल बराबर तेईस ग्राम, राइट। बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे, बात क्लियर। वैसे तो मोल का कॉन्सेप्ट इलेवन में बहुत अच्छे से है, अगर फिर भी आपको पढ़ना है तो इलेवेंथ क्लास के मोल कॉन्सेप्ट के वीडियो पे जाके मेरा देख सकते हैं, उसमें बहुत अच्छे से आपको डिस्क्राइब किया है, राइट। ओके, तो ये बात क्लियर हो गई। चलते हैं आगे, अब करते हैं, चलो जी बच्चों आ जाओ जल्दी। क्या करना है अब, प्रैक्टिस शुरू। अब भाई कमर कसो, अब आपको ही बताने हैं, मैं क्वेश्चन पूछूंगी, फटाफट कमेंट करना जल्दी जल्दी किस तरह से आपके आंसर आ रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है, क्या कह रहा है जी, जल्दी पढ़ो। क्वेश्चन कह रहा है छह ग्राम यूरिया, यूरिया का फॉर्मूला N H two C O N H two, पांच सौ ग्राम जल में घुला हुआ है। तो क्या ज्ञात करनी है छोटे छोटे बच्चों को, मोललता। ध्यान करो जी, ग्राम में दिया है, ग्राम में दिया है, बस बात पकड़ लो बच्चों। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी, क्वेश्चन का फॉर्मूला दिमाग में रहे और क्वेश्चन में क्या पूछा गया है वो आपको समझ में आ गया तो क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। आज से ही सीखना शुरू करें कि हम न्यूमेरिकल्स को कैसे अटेम्प्ट करें, राइट। देखो जैसे मैंने अभी बताया है, फॉर्मूला पता है और अपने को पता चल गया कि यहाँ पर वो क्या पूछ रहा है। क्लियर? तो मोललता का फॉर्मूला तो पता है। देखो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले फॉर्मूला लिखना है। लिख दिया फॉर्मूला, विलय का ग्राम में भार, अणुभार इंटू विलायक का भार। हमने वही फॉर्मूला लिखा है जिसमें अपने को मोल्स नहीं दिए हुए हैं, क्या दिया हुआ है, ग्राम में भार, राइट। वही फॉर्मूला लिखा है। तो अब अपना मान लिखेंगे अपन, क्या है, मोललता को स्मॉल एम से रिप्रेजेंट कर दिया। विलय का ग्राम में भार कितना है, छह बटे क्या, उसका यूरिया का अणुभार। यूरिया का अणुभार कितना होता है बच्चों, साठ। यूरिया का अणुभार कितना है, जल्दी, साठ। रात बात समझ में आ गई। जल में घुला हुआ है तो मोललता 500 ग्राम। अब अपने पास 500 ग्राम क्या है, यहां पर ध्यान देंगे। यहां लिखो 500 ग्राम, अगर केजी में नहीं है तो यहां हजार से गुणा कर दो। बात क्लियर हो गई होगी, राइट। तो अब देखो भाई आंसर क्या आएगा, बात समझ में आ गई। One two three, one two three, one one, clear आ गई बात समझ में। एक बटा पांच, जीरो पॉइंट टू मोल प्रति किलोग्राम। ओके डन जी, बिल्कुल बात समझ में आ गई होगी। सभी बच्चों को जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। डन, लेट्स गो नेक्स्ट। आ जाओ भाई जल्दी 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 जल्दी। आ गया। अच्छा क्या है भाई क्वेश्चन, 11.1 ग्राम कैल्शियम क्लोराइड, जिसका फॉर्मूला CaCl2, दो किलोग्राम जल में घुला हुआ है। पास में एक डायग्राम बनाओ इस तरह से, और क्या लिखो, कैल्शियम क्लोराइड कितने में, दो किलोग्राम जल में।
जल विलायक हुआ, राइट, यस। अब इसके अंदर क्या मिलाया? विलय मिला दिया। विलय कितना? 11.1 लिख दिया। अब समझ में आ गई क्या पूछ रहा है, मोललता। तो क्या करेंगे, सबसे पहले फॉर्मूला लिख दिया। क्या फॉर्मूला होता है, क्या होता है, जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट लिखो कमेंट में फॉर्मूला जल्दी सब बच्चे जल्दी। यही होता है जो यहाँ लिखा है, विलय की ग्राम में मात्रा बटा विलय का अणुभार गुणा विलायक का आयतन, विलय का द्रव्यमान केजी में, राइट। विलायक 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 का द्रव्यमान भार केजी में लिख दिया। आओ जी आओ, तो आंसर क्या आएगा? यहां से पॉइंट हटाया, यहां जीरो लगाया, लगा दिया, यहां से ये कट हुआ, तो क्या बचा? एक बटा ट्वेंटी। आंसर क्या आया? जीरो पॉइंट क्या क्या टू। यस और नो, क्लियर हुई या नहीं बात? जल्दी जल्दी बताएंगे बच्चे फटाफट। राइट मेरे बच्चों, बात क्लियर हो गई होगी, सभी बच्चों की बात सबको समझ में आ गया होगा। चलते हैं आगे। क्या अगला क्वेश्चन क्या है जी? ये क्वेश्चन सभी बच्चों को खुद से करना है, ये आपके लिए एक होमवर्क है और इसका सॉल्यूशन मैं अगली क्लास में बताऊंगी, इसलिए आपको ये सब आज खुद से करना है। क्या क्वेश्चन है मैं समझा देती हूँ, आंसर आप खुद करेंगे, राइट। भाई क्वेश्चन समझ लो। 0.4 एम घोल का 500 ml तैयार करने के लिए कितने कॉपर सल्फेट की आवश्यकता होगी? आपको एक सॉल्यूशन तैयार करना है जिसकी कंसंट्रेशन मोलरता में कितनी है, 0.5, राइट। आपको मोलरता दी है, याद रखो आपको क्या दिया, जो जो दिया है वो लिख लेना भाई। मोलरता कितनी, 0.4 एम। कॉपर सल्फेट की कितनी आवश्यकता होगी? कॉपर सल्फेट पूछा है, C A S O, C U S O, sorry C U S O four.
C U S O four, copper sulphate पूछा गया है, मोलरता दे दी और कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट क्या है? देखो, तैयार 500 ml तैयार करने के लिए कितने कॉपर सल्फेट, ये क्या है आपका विलय है, जिसे क्या मानना है? एक्स। विलयन कितना है? 500 ml। विलयन कितना है? 500 ml। अब तो हिंट मिल गया है। तो आपको कॉपर सल्फेट का आणविक भार भी दिया गया है, राइट। तो आपको क्या है, इस विलय की मात्रा ज्ञात करनी है। तो नेक्स्ट क्लास में आपको इसका आंसर निकाल के लाना है, मुझे बताना है। फिर अगर जिसको नहीं आएगा उसके लिए तो मैं खड़ी हूं ना, मैं आपके साथ हूं, लेकिन पढ़ना तो आपको पड़ेगा ना बच्चों। जो लास्ट क्वेश्चन में छोड़ के गई थी, 0.5 एम घोल का 500 ml तैयार करना है और उसके लिए अपने को कॉपर सल्फेट की जो है आवश्यकता, कितनी आवश्यकता होगी, परिणाम को ग्राम में व्यक्त करें। बच्चों क्वेश्चन क्या है उसको समझने के लिए मैं आपको बता रही हूँ कि किस तरह से हल करना है। आप सबने किया है, आपका आंसर जो आया है वो देखो, जो मैं करवा रही हूँ आपने सही किया है या नहीं। फटाफट एक मिनट में, एक मिनट से ज्यादा नहीं लगना चाहिए बच्चों। सबसे पहले अपने को दिया है 0.4 एम, यानी आपको दिया है मोलरता, राइट। क्या दी गई है? मोलरता दी गई है, मोलरता दी है। मोलरता में कितना? 0.4 एम। देन अपने को क्या दिया है? आयतन, हाँ या ना? आयतन कितना दिया है? 500 ml, राइट। मोलरता किसमें होती है? मोल पर लीटर। तो इसको किसमें कन्वर्ट कर दो? ml को किसमें कन्वर्ट कर दो? लीटर में। तो ml को लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा? कैसे करते हैं पता है ना? यस और नो, जल्दी जल्दी जल्दी, हाँ या ना, जल्दी बताओ। अपन 500 ml जो है उसमें क्या कर दें? हजार का भाग दे दें तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? 0.5 लीटर में। यस और नो, यस और नो, जल्दी जल्दी। बात समझ में आ गई है। ये हो गई मोलरता, ये दिया हुआ है आयतन। अब आपको पूछ रहा है कॉपर सल्फेट का मान पूछ रहा है, मात्रा, मात्रा पूछी जा रही है किसमें, किसमें? ग्राम में, ग्राम में मात्रा पूछी जा रही है। जल्दी जल्दी फटाफट बताओ, समझ में आ रहा है या नहीं?
राइट। मात्रा पूछी जा रही है बच्चों, है ना। तो देखो अपन ने ये सब चीजें तो ठीक है, ये तो बात क्लियर हो गई कि मोलरता दे दी, आयतन दे दिया और कॉपर सल्फेट। ध्यान करो, सबसे पहले क्या करना है, कैसे करना है, ध्यान देंगे मेरे बच्चे। अपने को ये ग्राम में मात्रा चाहिए, कॉपर सल्फेट की किसमें चाहिए? कॉपर सल्फेट को ग्राम में मात्रा चाहिए, यानी कि आपको भार चाहिए ना, हाँ या ना। तो अपन क्या करेंगे, अपन सबसे पहले मोलरता का फॉर्मूला लिखेंगे। मोलरता का फॉर्मूला लिखकर देखो, मैं ट्रिक बता रही हूँ, अगर आपको कोई ग्राम में मात्रा चाहिए तो उसको कैसे निकालते हैं, उस सॉल्यूशन में कैसे, ध्यान देना। सबसे पहले मोलरता का सूत्र लिखना, सूत्र लिखना, सूत्र से मोल निकालना, मोल निकाल कर मोल से जब मोल निकल जाए, पदार्थ के या विलय के मोल्स निकल जाएं, तो उस मोल से क्या निकल जाएगी, ग्राम में मात्रा या उसका भार व्यक्त हो जाता है। बात क्लियर हो गई। यही मेथड रखना, आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। किसी में भी, किसी में भी पूछा जाए, यही थ्योरम आपको यही रखना है। क्लियर? तो सबसे पहले आपको क्या निकालनी है भाई, मोलरता का सूत्र क्या होता है, विलय की मोल बटा विलयन का आयतन। तो फटाफट देखेंगे जल्दी। तो अपने पास सबसे पहले अपन क्या चाहिए, अपने को क्या निकालना है, मोल्स निकालने हैं। तो मोल्स कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला क्या होता है मोलरता का, विलय के मोलों की संख्या बटा आयतन, राइट। तो विलय के मोलों की संख्या में n का अपने पास n जो है वो निकालना है, तो ये यहाँ आ गया, दोनों के बीच में क्रॉस का निशान आ गया क्योंकि अपन ने इसको इस तरह व्यक्त किया है। आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं बता रही हूँ, देखो n बटा, जल्दी देखो, n बटा v, right. अब n चाहिए तो v इधर चला गया, तो ये क्या आ गया, m गुणा v, राइट, यस और नो, क्लियर। अब आ गया ये n आ गया, m गुणा v हो गया। अब देखो आगे, अपने पास m कितना है बच्चों, मोलरता कितनी है 0.4, आयतन कितना है 0.5, दोनों को मल्टीप्लाई किया, क्या आंसर आया 0.2 मोल, राइट। फटाफट फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे इसका जल्दी से, बात समझ में आ गई है तो। जैसे ये निकला, अब अपने को मोल्स निकल गए हैं, तो मोल निकलने के बाद मोल का फॉर्मूला अपन जब भार में निकालते हैं तो मोलों की संख्या निकालने का फॉर्मूला अपने पास क्या था, मोल बराबर पदार्थ की ग्राम में मात्रा बटा उसका अणुभार, राइट, यस और नो, जल्दी बताओ, यही था ना। तो अपने पास ये आ गया m, यहाँ पर आप लिखेंगे क्या, अणुभार, क्या लिखेंगे भाई? अणुभार, सही है, वैसे तो नीचे लिखा हुआ है मॉलिक्यूलर जो वेट होता है ना, यहाँ पर मॉलिक्यूलर वेट होता है, ठीक है। तो मॉलिक्यूलर वेट यानी कि एन गुणा आणविक भार लिख दिया। आणविक भार लिखने के बाद में देखो भाई, आणविक भार कितना दिया गया है कॉपर सल्फेट का, कितना है 160 ग्राम प्रति मोल। ओके, तो अपने पास ये तो आ गई मोलों की संख्या और ये हो गया आपका 160 ग्राम प्रति मोल, 32 ग्राम आ गया आंसर। जो मेथड, जो तरीका मैंने पीछे बताया था, जो ट्रिक बताई थी, उससे आंसर आया या नहीं? आया या नहीं? फटाफट बताओ जल्दी, यस और नो। वैसे तो सबका आंसर सही है, सब बच्चों में जो कमेंट आ रहे हैं वो बिल्कुल सही, 32 ग्राम सबने सही आंसर किया है। फिर भी मैंने आपकी एक कह रही हूँ ना, हेल्पर की तरह हेल्प कर दी है कि आप उसको पूरा सिस्टमैटिक किस तरह से कर सकते हैं। डन, क्लियर हो गया जी। चलिए भाई अब चलते हैं हम आगे। ये प्रीवियस क्लास की समरी और क्वेश्चन कंप्लीट। नाउ अपन अब आगे बढ़ेंगे किस तरफ, अपने आज के टॉपिक की ओर। तो जरा कमर कस के पूरे जोश उमंग के साथ शुरू करते हैं आज का टॉपिक, जिसका नाम क्या है पता नहीं। अब देखो आपको स्क्रीन पर कुछ दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है कि एक जो साइंटिस्ट है वो क्या कर रहा है, कुछ मिक्स कर रहा है, कर रहा है ना, देखो मिक्स कर रहा है। मिक्स करते हुए यानी कि दो पदार्थ एक दूसरे में घोल रहा है। जब वो एक पदार्थ को एक दूसरे में घोल रहा है तो इस प्रकार जो चीज बन रही है या फिर जो नया विलयन बना है उसमें एक दूसरे में दो घटक घुलते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, यह प्रक्रिया क्या कहलाती है। जरा ध्यान दो, एक पदार्थ में दूसरा जब डाला जा रहा है, कोई विलय विलायक में घोला जा रहा है, तो उस मेथड को, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं, विलयता कहते हैं। कह दिया, एक पदार्थ का दूसरे में घुलने की क्रिया क्या कहलाती है, विलयता कहलाती है। तो अपना टॉपिक आज का क्या रहेगा, विलयता। विलयता समझ में आ गई। जब किसी भी विलायक में विलय को घोला जाता है तो वह उसकी विलयता कहलाती है, जिसकी परिभाषा आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। एक विलायक की निश्चित मात्रा में घुली हुई किसी अवयव या पदार्थ की अधिकतम मात्रा उस पदार्थ की क्या कहलाती है, विलयता। जरा ध्यान दो, अपन एक पात्र लेते हैं और उस पात्र में अपन क्या करते हैं, पानी ले लेते हैं। ले लिया, 100 ग्राम अपन ने पानी ले लिया। अब उसके अंदर अपन ने चीनी डाली, ठीक है, अपन ने चीनी डाली, यानी कि अपन ने एक चम्मच, दो चम्मच, तीन चम्मच डालते गए, वो घुलती गई, फिर डालते गए, घुलती गई, लेकिन एक समय आएगा जब वो घुलना बंद कर देगी, यानी अब वो संतृप्त हो चुका है, यानी कि एक समय के बाद वो अधिकतम मात्रा में घोल चुका है। कौन? विलायक। किसको? विलय को, राइट। जब कोई भी अधिकतम मात्रा घुल जाती है तो वो घुलने की क्षमता उसकी विलयता कहलाती है, राइट। बात समझ में आ गई होगी। तो ये बात तो क्लियर हो गई कि आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया। अब ये कह रहा है कि जो विलयता होती है वो विलय और विलायक की प्रकृति तथा ताप एवं दाब पर निर्भर करती है। What is the meaning, क्या अर्थ है इसका? एक बात बताओ, चीनी को पानी में घोल दिया, घुल गया, नमक को भी पानी में घोल दिया, घुल गया, लेकिन उसको घोलने में थोड़ा समय तो लगता है ना। वहीं पर यदि मैं थोड़ा सा पानी को गर्म करूं और चीनी को घोलूं तो विद इन टू सेकेंड वो चीनी घुलने लग जाएगी, राइट। ठंडा पानी लेकर चीनी घोलना और एक गर्म पानी लेकर, आप खुद भी ये प्रैक्टिकल कर सकते हैं। जितना समय ठंडे पानी में लगेगा उससे आधे समय में गर्म पानी में चीनी घुल जाती है। तो ताप का प्रभाव पड़ा ना, वहीं दाब का प्रभाव भी। कोई पदार्थ है, पानी है, पानी में कोई गैस को डालना है, गैसेस को डालना है, तो वहां पर क्या देना पड़ेगा? दाब, तब वो उसके अंदर घुलेगा, वो भी उसकी विलयता हुई, राइट। ताप, दाब। अब विलायक की प्रकृति क्या, प्रकृति मतलब क्या, उसका नेचर कैसा होता है बेटा, तो वो भी डिस्कस करते हैं। जैसे समान समान में घुलेगा कि नहीं, अगर आपने पानी में चीनी को घोला या फिर यूं कह दूं कि पानी में ऑयल डाल दिया तो क्या हुआ, तो वो आपस में क्यों नहीं घुलते, चीनी क्यों घुल जाती है, ये सब क्या है, इनको कैसे पता चला कि कौन सी चीजें किसमें घुलेगी। तो ये भी एक इसके अंदर कॉन्सेप्ट है जो अपन नेक्स्ट आगे आगे धीरे धीरे बढ़ते हुए इनको भी क्लियर करते हुए निकल जाएंगे, राइट। तो अब अगला क्या कह रहा है कि जैसे सामान्य ताप पर 100 ग्राम जल में चीनी की अधिकतम कितनी मात्रा घुलती है भाई, 25 ग्राम। आप 25 ग्राम यदि 100 ग्राम जल में डाल देंगे तब तक तो वो घुलेगी, अगर आपने अब इसके बाद चीनी डाली तो वो नहीं घुलेगी, राइट। इसका मतलब अब जो अधिकतम मात्रा में घुल चुकी है चीनी वही उस सॉल्यूशन की क्या कहलाएगी, विलयता कहलाती है। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आप ये अपने नोट्स में, बहुत ही शॉर्ट नोट मैंने बनाए हैं बच्चों, आपकी ncert बुक्स को ध्यान में रखते हुए, तो आप ये नोट्स प्रॉपरली ऐसे के ऐसे ही बनाते रहिए। ले लिया screenshot, very good, okay done. आगे चलते हैं।
अब इस विलयता का सूत्र क्या है, हम कैसे किसी विलयता के को हम लोग किसी सॉल्यूशन की सोल्युबिलिटी को ज्ञात कर सकते हैं, विलयता को ज्ञात कर सकते हैं। तो अपन क्या करते हैं, कोई भी विलय है उसकी मात्रा, विलायक की मात्रा और हंड्रेड से उसे गुणा कर दो तो अपनी प्रतिशत में मात्रा आ जाती है कि इतना इसमें घुला हुआ है, राइट, जो कि आपकी स्क्रीन पर ये रहा। निश्चित ताप पर ग्राम, कितना ग्राम, सौ ग्राम, सौ ग्राम विलायक में विलय पदार्थ की ग्राम में मात्रा, तो लिख दिया ना, विलय पदार्थ की मात्रा बट्टा विलायक की मात्रा इंटू सौ। फटाफट, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी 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 देखिए, फटाफट कीजिए भाई, समझ में आ रहा है ना? यस, वेरी गुड मेरे बच्चे, बिल्कुल इस तरह से बिल्कुल साथ बने रहिए तो हम लोग मिलकर बहुत अच्छे से टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं। ओके, चलते हैं आगे। अब देखो जी, ये क्या कर रहा है, ये व्यक्ति के पास में ये जो है एक राउंड बॉटम फ्लास्क है और ये है कॉनिकल फ्लास्क। बारहवीं वाले बच्चों को पता होना चाहिए, आपको प्रैक्टिकल भी होने इस बार। तो ये कॉनिकल फ्लास्क जो है इसके अंदर राउंड बॉटम फ्लास्क में से क्या किया जा रहा है, सॉलिड पदार्थ लिक्विड में डाला जा रहा है, डाल दिया। ये इसके अंदर डाल करके क्या कर रहा है भाई, ये इसके अंदर डालकर इसको डिसॉल्व कर रहा है। तो ये सॉलिड लिक्विड क्या है, सॉलिड पदार्थ लिक्विड में क्या हो रहा है, डिसॉल्व हो रहा है, घुल रहा है। यानी कि हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, ये इमेज से हमें क्या समझ में आया है, ये समझ में आया है कि हम पढ़ेंगे ठोसों की द्रव में विलयता, राइट। ठोस की द्रव में विलयता कैसी होती है, किस तरह वो घुलते हैं, जब वो घुलते हैं तो कौन-कौन से फैक्टर उन्हें इफेक्ट करते हैं। It's a very important, right. Direct question आता है, ठोसों की द्रव में विलयता को प्रभावित करने वाले कारक, दो नंबर का इंपॉर्टेंट, अभी लिख लें। मैं टॉपिक पढ़ाते वक्त आपको साथ-साथ में क्वेश्चन बताती रहती हूँ, तो थोड़ा सा इन चीजों पर भी ध्यान दें, राइट। तो अब चलते हैं अपन ठोसों की द्रव में विलयता। तो ठोसों की द्रव में विलयता का क्या कॉन्सेप्ट है, किसी दिए गए द्रव में सभी ठोस नहीं घुलते हैं, सही बात है, नहीं घुलते। हर कोई पदार्थ थोड़ा ना द्रव में घुल जाता है, मिट्टी पानी में थोड़ा ना घुल जाती है, वो तो आपने डाली नीचे तली में बैठ जाती है, सही बात है। नमक भी पूरा नहीं घुलता, चीनी पूरी घुल जाती है, कंकड़ को डालो पानी में नहीं घुलेगा। तो क्या है भाई, क्यों नहीं घुलता, कौन से ठोस पदार्थ घुल जाते हैं, कौन से नहीं घुलते हैं, वो भी डिस्कस करेंगे धीरे धीरे। जैसे चीनी तथा नमक सोडियम क्लोराइड, नमक को सोडियम क्लोराइड कहते हैं, फॉर्मूला बताओ सोडियम क्लोराइड का जल्दी।
कुछ बच्चे लिख रहे हैं कि मैडम आप ही फॉर्मूला बता दो। अरे आपको आना चाहिए, मैं तो बता ही दूंगी, आप भी तो बताओ, थोड़ा थोड़ा आप भी तो सपोर्ट करो। NaCl, right, जल में आसानी से घुल जाता है लेकिन बेंजीन में नहीं घुलता। बेंजीन, बेंजीन नाम सुना है ना, C six H six, yes और नो? इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है जानते हैं? इस तरह की, ये बेंजीन है, राइट। तो बेंजीन में नहीं घुलता तथा नेफ्थलीन और एंथ्रासीन, नेफ्थलीन और एंथ्रासीन जो है वो बेंजीन में क्या होते हैं, आसानी से घुल जाते हैं। ये है नेफ्थलीन और ये रहा एंथ्रासीन, राइट। तो ये नेफ्थलीन और ये एंथ्रासीन हो गए। आज ये फॉर्मूले हैं इनके, स्ट्रक्चर के साथ बता दिए हैं। आसानी से घुल जाता है जबकि जल में नहीं घुलता है। क्यों? The question is क्यों नहीं घुलता, बताओ क्यों नहीं घुलता? अच्छा, अपन ने ये चीजें जो है वो मैं अब नहीं कहूंगी कि आपने पीछे की क्लासों में पढ़ा है, क्योंकि ये थोड़ा सा नया टॉपिक है, है ना, तो भी समझ में आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, क्योंकि ये तो चीजें हम बता रहे हैं ना कि समान समान में घुलता है, तो समान समान मतलब क्या, राइट। अब चलते हैं, अभी देखते हैं समान समान को घोलता है तो मतलब क्या होता है। देखो बच्चों, देखा गया है कि ध्रुवीय विलय ध्रुवीय विलायक में घुलता है। ध्रुवीयता का मतलब क्या है, ध्यान देना बच्चों। ध्रुवीय मतलब जिसमें पोलरिटी होती है, मतलब जिन पर प्लस माइनस चार्ज होता है, राइट, वो पोलर हो जाते हैं, यानी एक एटम दूसरे के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकता है। ये उसमें यदि पावर है मतलब वो ध्रुवीय है, उसका नेचर पोलर है, उसमें दो पोल बन रहे हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, ओके, तो वहां पर ध्रुवीयता आ गई। अब कोई दो पोल बना रहा है, ध्रुवता उसमें आ रही है, ये इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है वैसे तो, पर फिर भी मैं ये टॉपिक नया लग रहा है इसलिए मैं थोड़ा बता रही हूँ। पोलर का मतलब क्या होता है, ये पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पर नेगेटिव समान रूप से हैं, तब तो ये नॉन पोलर है। वहीं पर यदि इस तरह से यदि आपको पॉजिटिव और नेगेटिव इस तरह से दिखाई दें तो ये क्या है, ध्रुवीय हो जाता है, राइट। ये है पोलर, ये है नॉन पोलर। ध्यान दो, समझ में आ गया ध्रुवीय और अध्रुवीय। अब देखो, अगर मैं इस नॉन पोलर के साथ में अगर ऐसा एटम ले आऊं तो क्या वो कभी उसके अंदर डिसॉल्व हो पाएगा? नो, नहीं, पॉसिबल नहीं है। इसलिए ही तो अब इसके पास यदि मैं कोई नॉन पोलर ले आऊं तो क्या वो उसके साथ डिसॉल्व होगा? नहीं, क्योंकि उसके करेक्टर्स उसके साथ मैच ही नहीं कर रहे हैं, कैसे जुड़ेगा, राइट? तो इसीलिए कहा गया बेटा कि यहाँ पर नॉन पोलर के साथ नॉन पोलर आएगा और पोलर के साथ पोलर आएगा, राइट? ध्रुवीय के साथ ध्रुवीय, अध्रुवीय के साथ अध्रुवीय घुलता है। इसीलिए शब्दों में, आसान शब्दों में कहा गया समान समान में घुलता है, राइट? तो लिखा गया है ना कि ध्रुवीय ध्रुवीय में घुलता है, ध्रुवीय विलय ध्रुवीय विलायक में ही घुलता है और अध्रुवीय अध्रुवीय में ही घुलता है। बात क्लियर हो गई होगी, ओके। अब आगे चलते हैं, आगे क्या कह रहा है, सामान्यतः एक विलय विलायक में घुल जाता है यद्यपि दोनों में अंतरा आणविक अन्योन्य क्रिया समान हो। अन्योन्य क्रिया मतलब क्या, ध्यान देंगे। आपने क्या किया, एक पात्र लिया जिसमें आपने पानी डाल दिया। मैं बार-बार पानी इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अपन जल का यूज ज्यादा करते हैं और जल को तो सब बच्चों ने देखा हुआ है, राइट ना। तो उसके कण जो होते हैं वो इस तरह से रैंडमली अरेंज है, रखे गए हैं। अब बेटा इनके बीच में एक बॉन्ड है, राइट, यहाँ अलग से दिखा देती हूँ। ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन, राइट। हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है तो एक बंध से जुड़ा हुआ है ना। अब ये बंध कैसे हो, अन्योन्य क्रिया जब होती है, यानी कि पानी के साथ यदि आपने क्या किया, शुगर डाल दी है ना, तो अपन ने सी सिक्स या फिर अपन सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स ग्लूकोज डाल दिया, तो अपन देखते हैं कि इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो इसके साथ जुड़ना शुरू करेंगे, तो इनके बीच का बंध भी टूटेगा, इनके बीच का बंध भी टूटेगा। जब दोनों के बंध टूटते हैं और टूटकर नया पदार्थ बनाते हैं, उसे हम कहते हैं अन्योन्य क्रिया। क्या कहते हैं? अन्योन्य क्रिया, यानी आपस में परस्पर होने वाली क्रिया। डायरेक्ट क्लियर समझ में आई? तो जब <coughs> जब ये दोनों की क्रियाएं हो रही होती हैं तो समान होगा तब तो जुड़ जाएगा, लेकिन समान नहीं हुआ तो अन्योन्य क्रिया नहीं होगी। अगर ये ध्रुवीय है, ये भी ध्रुवीय, तब तो घुल जाएगा, लेकिन ध्रुवीय नहीं हुआ, अगर ये अध्रुवीय और ये ध्रुवीय, तो ये आपस में घुलते नहीं है। बात समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गया। अतः ये कहा जाता है कि समान समान में ही घुलता है। क्लियर? चलते हैं आगे। आप देखो अब अगला टॉपिक क्या है, विलीनीकरण। विलीनीकरण का क्या मतलब होता है, ध्यान देंगे बच्चे, है ना। एक होता है, एक चीज और पढ़ेंगे आगे, क्रिस्टलीकरण भी, है ना। तो दो चीजों को किस प्रकार समझो ताकि थ्योरी समझ में आ जाए। मैं एक डायग्राम बना रही हूँ, वो आपको भी बनाना है, ओके। अपन ने क्या किया बेटा, पानी लिया और पानी में कोई ठोस विलय डाल दिया, ध्यान देना भाई, और द्रव्य विलायक है। आपको ये तो पता है ना मैं ठोस ही क्यों ले रही हूँ, क्योंकि मैं ठोसों की द्रव्य में विलयता पढ़ा रही हूँ, ओके, रिमेम्बर है। ठोस विलय है, इसको इसके अंदर डाला। दूसरा भी यही है, द्रव हो गया विलायक और इसमें डाला ठोस विलय, ठीक है। डालने पर ये इसके अंदर घुलने लगा। समान समान वाला समझ में तो आ गया, घुलने लगा इसका मतलब ये समान है, ध्रुवीय तो ये भी ध्रुवीय, अध्रुवीय तो ये भी ध्रुवीय, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। चलो ओके, अब ये तो हो गया। अब क्या कह रहा है, ये घुला, घुलने तक की क्रिया विलीनीकरण है। विलय विलायक में घुला, इट्स अ कॉल्ड क्या, डिसोल्यूशन, है ना। आ गई बात समझ में। तो ये क्या हुआ, इसके अंदर घुल गया तो इसे विलीनीकरण कह दिया। जैसे ही घुलकर बंद हुआ, रुक गया, अब, अब नहीं घुल रहा है, ये तो घुल रहा है ना, मैंने राउंड लगाया, यहाँ पर रुक गया है, मैंने रोक दिया है। रोकने के बाद कुछ ठोस विलय के कण हैं, बाकी सॉल्यूशन बन गया। तो बच्चों जब ठोस के कणों में कुछ विलय के कण आकर जुड़ जाते हैं, ध्यान देना, ये ठोस विलय है, सारे कण तो नहीं घुलते ना, और ये आपका विलयन है, इस विलयन के कुछ विलय कण ठोस विलय के साथ क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं। ये तो है विलय के कण जो विलयन में है और ये ठोस के विलय कण है। जब ये आपस में जुड़ जाते हैं तो इस क्रिया को क्रिस्टलीकरण, क्या क्रिस्टलाइजेशन कहा जाता है। बात समझ में आई? वापस देखो, ठोस पदार्थ को विलायक में गोला घुलने लगा है, घुलने की क्रिया विलीनीकरण। विलीनीकरण के क्रम में ही आगे बढ़ते हैं, एक पर्याप्त मात्रा में घुलकर रुक गया तो सारे कण तो नहीं डिसॉल्व हुए ना, तो उनमें से वो कण जो डिसॉल्व नहीं हुए वो तली पर जम गए या ऊपर सरफेस पे आ गए। तो कुछ समय रखने के बाद जब उस सॉल्यूशन में घुले हुए कण में से ही कुछ कण वापस ठोस के साथ जुड़ना शुरू कर देते हैं तो एक अलग संरचना निकलकर सामने आती है, क्रिस्टल, और इस क्रिया को कहते हैं क्रिस्टलीकरण। डन। जैसे कॉपर सल्फेट को देखो, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। कॉपर सल्फेट को डिसॉल्व करना और उसके बाद कुछ समय बाद उसको देखना, तो आप देखेंगे उसके नीडल्स जैसे क्रिस्टल्स आपको दिखाई देंगे। ये आपका प्रैक्टिकल भी है ट्वेल्थ में, जरा ध्यान से करो, आपको ये आना चाहिए समझ में। ओके, तो बात क्लियर हो गई, बात समझ में आ गई। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो ताकि आप वापस इसे याद जब करें तो आपको बात क्लियर रहे। डन, जल्दी। ओके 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 ओके, तो ये हो गया आपका क्लियर। अब विलीनीकरण की परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। जब एक ठोस विलय को द्रव्य विलायक में डाला जाता है तो उसमें घुलने लगता है, यह क्रिया विलीनीकरण कहते हैं। अभी आपको मैंने डायग्राम समझाया था, परिभाषा उसको जस्टिफाई कर रही है, राइट। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मेरे बच्चे बड़े खुश हो रहे हैं। रियली बच्चों, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है आप लोगों को देखकर कि आपको समझ में आ रहा है। डन। अब चलते हैं अपन थोड़ा और आगे। ये क्या कह रहे हैं दूसरे शब्दों में, क्या ठोस विलय की एक द्रव विलायक में घुलने की प्रक्रिया विलीनीकरण कहलाती है। अब तो लग रहा है ना बड़ा इजी है, विलीनीकरण की परिभाषा तो याद ही हो गई है ना। किसी भी विलायक में, द्रव विलायक में ठोस विलय का घुलने की प्रक्रिया ही विलीनीकरण कहलाती है। नाउ अपना क्या है, क्रिस्टलीकरण। क्रिस्टलीकरण समझ में आया ना? एक के बाद थोड़ी देर तो घुलता है, घुल तो गया, लेकिन कुछ पदार्थ उसके ठोस विलय के अभी भी घुले नहीं है, तो उसके साथ घुले हुए विलय के कण जब जुड़ जाते हैं तो उसे क्रिस्टलीकरण कहते हैं। ध्यान दो भाई, विलीनीकरण के क्रम में जब एक ठोस विलय को द्रवीय विलायक में डाला जाता है तो ठोस विलय घुलने लगता है। It's a clear point, जिससे विलयन में विलय की सांद्रता बढ़ने लगती है। ठीक बात है। इसी समय विलयन में से विलय के, समझ में आया ना, घुले हुए कण ठोस विलय के कणों के साथ जुड़कर अलग हो जाते हैं, ऊपर तैरने लगते हैं, उसे ही कहते हैं प्रक्रिया को क्रिस्टलीकरण। बात समझ में आ गई तो फटाफट कमेंट में यस मैम लिख दें। ओके जी, ओके ओके ओके। आगे चलते हैं। ये क्या कह रहा है, वापस परिभाषा देखो। अतः ठोस विलय के द्रव्य विलयन में घुलनीकरण के क्रम में विलय के कुछ कणों का ठोस विलय के कणों के साथ अलग होकर जुड़ने की प्रक्रिया क्रिस्टलीकरण कहलाती है। राइट, फटाफट स्क्रीनशॉट लो बेटा, ये सब नोट्स में लिख लेना। मैं बार बार कह रही हूँ इसीलिए क्योंकि मैं जानती हूँ, क्योंकि नोट्स जितने अच्छे होंगे आपको पढ़ने में उतना ही ज्यादा मजा आएगा। ओके, तो चलते हैं आगे। स्क्रीनशॉट ले लिया, फटाफट देखो। चलो मैं साइड में हो जाती हूँ, अब स्क्रीनशॉट मारो जल्दी। ओके डन। अब चलते हैं आगे। गतिक साम्य, ध्यान देना है ना, मैं क्या कह रही हूँ। अपन ने क्या पढ़ा, अपन पढ़कर क्या आ रहे हैं, अपन चल कैसे रहे हैं। अपन ने सॉल्यूशन को लिया था, सॉल्यूशन को डिसॉल्व किया था, राइट। विलयता पढ़ ली, विलयता क्या होती है समझ में आ गया। उसके बाद अपन ने देखा कि जब अपन विलयता पढ़ रहे हैं तो विलयन में प्रकार तो होंगे, तो अपन ने कहा कि घटक तो दो हैं, तो ठोस पदार्थ अपने पास विलय है और द्रव विलायक है। अब इनको जब अपन घोल रहे हैं तो क्या है, ध्यान दो। आपने एक पात्र लिया जी, फिर ले लिया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। इसमें अपने पास ये क्या है, द्रव विलायक है, ठीक है। और इसके अंदर मैं क्या कर रही हूं, ठोस विलय, ठीक सा डाल दिया। अब ध्यान दो, जब मैंने द्रव विलायक में ठोस विलय डाला तो <clears throat> विलय प्लस विलायक, ठीक है, क्या बन गया, विलयन। <clears throat> हाँ या ना? ये इसके अंदर मिला तभी तो विलयन बना, हाँ या ना? जब ये बन रहा है तो ये इस तरफ जा रही है, ये एरो का निशान कुछ इस प्रकार लगाएंगे ताकि आपको एकदम बिल्कुल भी कोई डाउट ना रहे। तो अपन ने देखा कि ये एरो का निशान कुछ इस प्रकार आ गया, यानी इस तरफ घूम रहा है। ये यहाँ पर सॉल्यूशन बना। अब सॉल्यूशन बनने के बाद में विलय एक लिमिट तक तो घुलेगा, उसके बाद बंद हो जाएगा। वापस सॉल्यूशन के कण वापस इस सॉल्यूशन में से कहाँ जाएंगे, वो इस सॉल्यूशन में से विलय के कुछ कण वापस विलय की तरफ जाएंगे। यस और नो, हाँ या ना, जल्दी बताओ। अभी मैंने बताया था ना, ये हो गया। तो ये एक स्थिति जो दिखाई दे रही है, इस स्थिति को आप क्या कहते हैं भाई, साम्य कहते हैं।
विलय और विलायक घुल गए, सॉल्यूशन बन गया। सॉल्यूशन यदि ज्यादा बन गया तो वापस कण विलय की ओर आना शुरू हो गए, यानी कि दोनों के बीच में क्या है, एक साम्य स्थापित है। जितने विलय विलायक उतना ही सॉल्यूशन, उनके मात्राएं बिल्कुल बराबर होनी चाहिए, राइट। जैसे आपने क्या लिया, इसके अंदर 100 ग्राम लिया विलायक और यहां डाला 50, ठीक है, 50 डालकर ये क्या हो गया 150, तो ये भी 150 होना चाहिए, ठीक। अगर इसमें से केवल 25 ही घुला, ध्यान देना, ध्यान देना, इसमें से केवल क्या घुला भाई, 25 ही घुला, तो 125 ही हुआ यहाँ पर फिर तो, हाँ या ना, 125 हुआ, तो ये 125, तो यहाँ भी 125 ही होना चाहिए। अगर ये 126 हुआ तो ये साम्य वापस इस तरफ आना शुरू हो जाए, यानी वापस विलयन में से विलय के कण विलायक वापस आना शुरू हो जाएंगे विलय की तरफ, राइट। तो इस प्रकार विलय और विलायक घुलने की प्रक्रिया में जो परस्पर साम्य स्थापित होता है उसे गतिक साम्य कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गतिक। अब बोले गतिक ही क्यों कहा, कोई और नाम दे देते। कण गति कर रहे हैं भाई, उनमें क्या हो रहा है, ऊर्जा मिल रही है, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर गति कर रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, सॉल्यूशन के अंदर घूम रहे हैं, तो वो क्या नाम दिया, गतिक साम्य। बात समझ में आ गई? यस और नो फटाफट कमेंट में लिखो कि गतिक साम्य का क्या मतलब होता है। जब विलय अर्थात इन शॉर्ट एक लाइन में बोलूं, विलीनीकरण और क्रिस्टलीकरण की क्रिया में जब साम्य स्थापित हो जाता है तो उसे हम गतिक साम्य कहते हैं। बात समझ में आ गई? फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो ताकि जल्दी से बात समझ में आ जाए। ध्यान दिया ना, ये 50, ये 100, 150, तो ये भी 150 साम्य में है। अगर इसमें से 25 ही घुला तो ये 125 हुआ। अब ये 126 नहीं होना चाहिए, अगर 126 हो गया इसका मतलब साम्य नहीं है, वापस रिवर्स होना शुरू, राइट। चलो भाई एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा टॉपिक। अब फटाफट स्क्रीनशॉट भी आप सबने ले लिया होगा, तो हम चलते हैं आगे। तो बच्चों अब अपन जो परिभाषा मैंने अभी आपको समझाई है वो आपके सामने अब देखो किस प्रकार आपको समझनी है। तो गतिक साम्य की परिभाषा क्या होती है, ठीक है। तो अपन ने जो समझा था कि कोई भी विलय और विलायक जब रिएक्शन करके विलयन बना रहे होते हैं तो उस दौरान उनमें आपस में क्या हो जाता है, साम्य स्थापित हो जाता है। डायग्राम जो मैंने अभी समझाया था वो एकदम क्लियरली आपको समझ में आ गया है। तो उसकी परिभाषा तो इजी लगने लग गई है ना कि परिभाषा को अपन किस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। एक डायग्राम बहुत अच्छे से उसको क्लियरिफाई कर रहा है, राइट। तो विलीनीकरण के क्रम में विलय के कुछ कणों का ठोस विलय कणों के साथ जुड़कर अलग हो जाना तथा ठोस के द्रव्य विलयन में घुलने की प्रक्रियाओं की गति को समान हो जाती है। इतना लंबा जो शब्द अपन ने यूज किया है, इतना सब शब्दार्थ लिखे हैं, उसका कोई मीनिंग नहीं है जब तक अपने को समझ में नहीं आया। तो एक शब्द में क्या कहूंगी, एक ही लाइन में व्यक्त कैसे करूंगी कि अगर मैं क्रिस्टलीकरण और विलीनीकरण को एक साथ रख दूं और वो रिएक्शन एक ही समय में पूरी होकर के आपस में क्या हो जाए, बराबर हो जाए, तो वहां साम्य स्थापित हो जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, गतिक साम्य कहते हैं, राइट। चलो फटाफट आगे पढ़ लेते हैं। इसी परिस्थिति में विलयन में जाने वाले विलय कणों की संख्या विलयन से पृथककारी विलय की संख्याओं के बराबर होगी। इस स्थिति को गतिक साम्य की प्रावस्था कहा जाता है। बात समझ में आ गई होगी कि हम क्या कहना चाहते हैं। तो अब चलते हैं आगे। गतिक साम्य का टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा। थ्योरी में किस लिए लगा लिखाई जा रही हूँ कि आपको नोट्स में लिखना है। मैं बार बार आपको यही बात कह रही हूँ कि आप नोट्स प्रॉपरली बना लें, राइट। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप नोट्स में इसको लिख सकें, और याद करने का तरीका तो पता ही है कि क्या होता है, है ना। अब चलते हैं आगे, अपना अगला टॉपिक क्या है। अब अपना अगला टॉपिक इसमें क्या कह रहा है कि गतिक साम्य जब आप पढ़ रहे होते हैं तो उस दौरान गतिक साम्य की प्रावस्था में ताप दाब पर विलयन में उपस्थित विलय की सांद्रता, ताप दाब क्या, मैंने पीछे टॉपिक जब पढ़ाया था उसे मैंने क्या कहा था कि जब अपन कोई भी पदार्थ में दूसरा पदार्थ घोल रहे हैं, या यूं कह दूं कि विलायक में विलय घोल रहे हैं, जब वो घुलता है तो ताप का दाब का इफेक्ट होता है ना। वैसे ही जब रिएक्शन हो रही होती है तो विलय विलायक घुलते हैं, विलयन बनता है, तो साम्य स्थापित किस कौन इफेक्ट करेगा, उसको इफेक्टेड कैसे होगा, तो वो चीज बताई गई है कि वहां पर गतिक साम्य भी ताप दाब पर निर्भर करता है। क्लियर? ज्यादा नहीं है पर फिर भी थोड़ा बहुत तो इफेक्ट डालता ही है। तो बात समझ में आ गई होगी क्योंकि कॉन्सेप्ट तो अपन पीछे डायग्राम से क्लियर कर चुके हैं। थ्योरी बेस भी समझ आना चाहिए, शब्द का अर्थ बिल्कुल क्लियर हो। फिर आगे क्या कह रहा है कि विलय विलायक रिवर्स रिएक्शन सिंबल दिया है और विलयन, क्लियर हो गया, हम पीछे करके आए, तो ये बात तो समझ में आ गई। अब चलते हैं आगे, अगला टॉपिक क्या, संतृप्त विलयन, सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब आज कई बच्चे सोच रहे हैं मैडम इंग्लिश में भी लिख रहे हैं, क्यों? क्योंकि कई बच्चों ने कमेंट में लिखा है कि मैम थोड़ा इंग्लिश में भी बता दो, तो आप इंग्लिश में भी, हिंदी इंग्लिश दोनों में, ठीक है। तुम्हारे लिए कोई भी शब्द तुम्हारी स्टडी में बैरियर ना हो, ठीक है। तो वैसे ही तुम भी फटाफट मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहो, कमेंट में लिखो समझ में आ रहा है या नहीं, जल्दी जल्दी। संतृप्त विलयन क्या है बच्चों? संतृप्त है ना, अपन कई जगह ये नाम सुनते हैं ना कि इस चीज से तृप्त हो गया है व्यक्ति, है ना। तृप्त का मतलब उसे और कुछ नहीं चाहिए, जो चीज उसे मिल गई है वो उससे बहुत खुश है, राइट। ऐसे ही संतृप्त बना, तृप्त से संतृप्त। संतृप्त का मतलब आया कि जब किसी भी विलायक में कोई विलय मिलता है तो एक निश्चित अमाउंट में घुल जाता है और उसके बाद में रिलैक्स, अब नहीं घुलेंगे, आप कितना ही डाल दो। ऐसे सॉल्यूशन जिसमें विलायक में विलय निश्चित मात्रा तक घुलता है वह है उसका संतृप्त विलयन कहलाता है, राइट। परिभाषा समझ में आई, जो कि आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। दिए गए दाब दाब पर जब किसी विलयन में विलय की ओर अधिक मात्रा नहीं घोली जा सके, एक निश्चित अमाउंट, जैसे 100 ग्राम में 25 ग्राम ही चीनी घुलेगी, 26वीं नहीं आ सकती, 25 मतलब 25। अगर आपने उससे ज्यादा मिलाने की कोशिश की वो घुलने घुलेगी नहीं, आप डाल सकते हैं बट वो नहीं घुलेगी। उसे हम ऐसे सॉल्यूशंस को हम क्या कहते हैं, संतृप्त विलयन कहते हैं। शायद बात समझ में आ गई। अब नेक्स्ट क्या है, वह विलयन जो बिना घुले विलय के साथ गतिक साम्य में होता है, संतृप्त विलयन। ये क्या कह रहा है, ये तो समझ में नहीं आया। क्या कह रहा है भाई ये, ये कुछ कह रहा है क्या? ये क्या कह रहा है, सुनना जरा। पात्र लिया, <clears throat> पात्र में क्या किया कि अपने पास कोई भी एक बीकर है, बीकर में आपने पानी डाला हुआ है और आपने यहां से थोड़ा सा विलय मतलब चीनी डाल दी है, ठीक बात है, डाल दी ना, ठीक है, समझ में भी आ गई। अब ये कह रहा है कि चीनी पानी में घुली, तो घुली हुई चीनी युक्त विलयन, युक्त विलयन बराबर क्या, जो चीनी किसके अंदर नहीं घुली? ठोस विलय। जो पानी में नहीं घुली, ये दोनों क्या होंगे? परस्पर बराबर होंगे। तभी तो सॉल्यूशन, सॉल्यूशन के अंदर चीनी और पानी, उनका जो अमाउंट है वो, और जो अपने पास केवल क्या बचा है विलय, जो ठोस रूप में नहीं घुला है, उसका अमाउंट, दोनों इक्वल, ये गतिक साम्य है। राइट, बात समझ में आ गई होगी। तो ये टॉपिक पूरा क्लियर हो चुका है गतिक साम्य में संतृप्त विलयन का टॉपिक। गतिक साम्य इन शॉर्ट क्या? विलय, विलायक, विलयन तीनों इक्वली चले, गतिक साम्य स्थापित हो जाता है। संतृप्त विलायक में विलय उतना ही जितनी आवश्यकता, उससे ज्यादा नहीं घोल सकते। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। तो अब ये स्क्रीनशॉट लो, क्योंकि ये बात आपको बाद में तो नहीं मिलेगी ना, ये टॉपिक इसी तरीके से क्लियर होना है। थ्योरी को जितना डायग्राम से एक्सप्लेन करोगे उतना जल्दी समझ में आएगा। डन, फटाफट स्क्रीनशॉट जल्दी ले लिया। चलो चलते हैं आगे। अब देखो ये क्या कह रहा है, संतृप्त विलयन में विलायक की दी गई मात्रा में घुली हुई विलय की अधिकतम मात्रा होती है। बता दिया ना, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आया हुआ है। अधिकतम मात्रा ही तो घुलती है भाई, उससे ज्यादा नहीं घुल सकता है, वो अधिकतम है, इससे ज्यादा नहीं, वो संतृप्त है। ओके, और वही उसकी क्या कहलाती है बेटे, विलयता कहलाती है। राइट, स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लो। डन, चलते हैं आगे। अब क्या है भाई, एक और, एक और महत्वपूर्ण बिंदु, संतृप्त विलयन में विलायक की दी गई मात्रा में घुली हुई विलय की अधिकतम मात्रा संतृप्त विलयन में उसकी विलयता को रिप्रेजेंट करती है। डन। अब ये क्या कह रहा है, अगला पॉइंट कहता है संतृप्त विलयन। अब असंतृप्त, संतृप्त के बाद आया असंतृप्त। बेटा संतृप्त क्या था, अधिकतम मात्रा घुल गई, दैट्स इट, उसके बाद नहीं। असंतृप्त उल्टा ही होना है, कोई पदार्थ दूसरे में घुल रहा है, जितना चाहे डालते जाओ घुलता जाएगा घुलता जाएगा, घुल, रुक ही नहीं रहा है। मतलब क्या, ये क्या है, असंतृप्त है। राइट, पता ही नहीं चल रहा है कि ये घुलना रुका है या नहीं। ऐसे विलायक में विलय जब डाला जाता है, जब विलयन बनता है, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, असंतृप्त विलयन। तो देखो जी इसकी परिभाषा क्या है, ये रही आपकी स्क्रीन पर। दिए गए ताप एवं दाब पर जब किसी विलयन में विलय की ओर अधिक मात्रा घोली जा सके, और अधिक और अधिक और अधिक, रुके ही ना, असंतृप्त विलयन कहलाते हैं। बात समझ में आ गई होगी, राइट। तो ये था आपका असंतृप्तता का टॉपिक, संतृप्तता का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। मैं बार-बार बता रही हूँ हर टॉपिक के बाद कि क्या कैसे पढ़ा है, कोरिलेशन समझ में आ रहा है या नहीं। फटाफट कमेंट में लिखें और इसका हमारे स्क्रीनशॉट जल्दी के डन। अब चलते हैं आगे। हमने क्या क्या पढ़ लिया? हमने पढ़ लिया विलयता ठोसों में हो गई, उसके बाद में उसके अंदर पढ़ा क्या, गतिक साम्य, उसके बाद उसमें क्या पढ़ा, असंतृप्त संतृप्त विलयन, ठीक हो गया क्लियर। अब क्या है, अब ये कह रहा है कि जो विलयता है उस पर ताप का प्रभाव, जरा ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन आता है दो नंबर का। ठोस की जब द्रव में विलयता होती है तो प्रभावित करने वाले कारक बताओ, ताप और दाब, विलय और विलायक की प्रकृति, तीन मेजर पॉइंट है। पहला ताप, ताप का प्रभाव कैसे है, ध्यान देना। आप कोई भी ठोस पदार्थ लेते हैं, ठीक है, सॉल्यूशन लिया, उसके अंदर विलय है। मैं जब तक क्लास पूरा करूंगी ना तब तक आपको ये समझ में आ जाएगा कि सॉल्यूशन में विलय और विलायक होते हैं, ठोस विलय और द्रव विलय, ठीक बात है बच्चों। ठोस पदार्थ और द्रव, सोचो अगर मैं, मैंने जो स्टार्टिंग में एग्जांपल दिया था, क्या गर्म पानी लो उसमें चीनी डालो, ठंडा पानी लो और उसमें चीनी डालो, क्या दोनों इक्वल टाइमिंग में घुलेगा? नो, एक जल्दी घुल रहा है और एक कम। यानी जब भी कोई ठोस इसमें घुल रहा है और आप उसको ताप दे रहे हैं तो क्या होगा, वो जल्दी ही रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है। यानी जब आप कोई भी रिएक्शन कर रहे हैं तो उसमें अगर वो पदार्थ ताप को ग्रहण कर रहा है, यानी ऊष्मा शोषी है, तो वो रिएक्शन ताप पर निर्भर करती है। और यदि वो ऊष्मा को अवशोषित नहीं कर रही है तो वो ताप पर निर्भर भी नहीं कर रही। राइट, बात समझ में आ गई होगी। तो ये बात तो क्लियर हो गई। ताप दिया तो टाइमिंग क्या हो गया, कम, जल्दी से वो उसके अंदर घुलना शुरू हो गया। ताप का प्रभाव समझ में आया। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ऐसा ही डायग्राम बनाना है आपको अपना नोटबुक में। तो प्रभावित करने वाले कारक में देखो सामने क्या लिखा है, ऊष्मा शोषी घुलने की प्रक्रिया में ताप बढ़ने से विलयता बढ़ती है। ताप घटने से विलयता कम होती है। समझ में आ गया ना? तो डायग्राम से पहले ही समझ में आ गया था। थ्योरी तो क्या है, एक सिस्टम है जो एग्जाम में अपने को लिखना पड़ता है ना, इसलिए। क्लियर? सेकंड देखो, अगर वही उष्मा क्षेपी है तो ताप बढ़ने से विलेयता घट जाएगी और ताप कम होने से विलेयता बढ़ जाती है। यानी कि ठोस जो रिएक्शंस है, ठोसों की जब बात करेंगे आप, ठोस द्रव में विलय हो रहा होता है तो वो हमेशा कौन सी रिएक्शन होती है मेरे प्यारे बच्चों? वो होती है उष्मा शोषी, जिसे हम कहते हैं एंडोथर्मिक। एंडो का मतलब क्या होता है? ग्रहण करना, अंदर की तरफ। और थर्मिक का मतलब होता है ताप, गर्मी को क्या करना, अंदर लेना, अवशोषित करना। एंडो मतलब थर्मिक मतलब गर्मी, राइट, या ताप, उनको अंदर लेना, ताप को अंदर लेने की क्रिया एंडोथर्मिक या उष्मा शोषी। एक्सो मतलब बाहर, थर्मिक मतलब गर्मी, गर्मी को बाहर, ताप को बाहर निकालना, राइट। बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे। आगे क्या लिखा गया है? विलयता पर दाब का प्रभाव। ठोसों में दाब का प्रभाव या द्रवों में दाब का प्रभाव जो होता है जनरली बच्चों ना के बराबर होता है, क्योंकि इनमें संपीड्यता का गुण सबसे कम पाया जाता है। ये आप छोटी क्लासों में भी पढ़ कर आए, ठोसों में और द्रवों में संपीड्यता बहुत कम पाई जाती है, राइट। बात समझ में आई ना? इसलिए क्या होता है, दाब का प्रभाव इन पर कम पड़ता है। तो देखो भाई क्या लिखा गया है, ठोसों की द्रवों में विलयता पर दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि ठोस तथा द्रव अत्यधिक असंपीड्य होते हैं तथा दाब में परिवर्तन से सामान्यतः अप्रभावित रहते हैं, जो हम बात पहले ही समझ चुके हैं। फटाफट जल्दी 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 स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके डन, चलते हैं आगे। अगला हेडिंग्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या? गैसों की द्रव में विलयता। बेटा गैसों की द्रव में विलयता क्या? सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो आज की डेट में इससे अच्छा एग्जाम्पल नहीं हो सकता, क्या? पानी तो हम सब पीते हैं, पीते हैं ना, सब जानते हैं पानी का फॉर्मूला होता है H two O, right.
बताओ जरा इसमें कौन सी गैस इंक्लूडेड है? ऑक्सीजन। पानी में कौन सी गैस है? ऑक्सीजन गैस जो उसके अंदर घुली हुई है, राइट। तो यानी कि पानी यानी द्रव में गैस तो है, तो यानी द्रवों में गैस घुल तो सकता है। बात समझ में आई, हेडिंग क्लियर हो गई। अब चलते हैं अपन कि अपन जब कोई भी द्रव में गैस को घोल रहे होते हैं तो कौन सा कॉन्सेप्ट काम आएगा, कौन सा ताप दाब कौन इफेक्टेड होगा, तो उस चीज को अपन थोड़ा सा देख लेते हैं कि क्या कहना चाहता है। जरा देखो भाई बच्चों, आपको स्क्रीन पर एक तस्वीर नजर आ रही है, आ रही है ना? ये तो सबने देखी हुई है, कोल्ड ड्रिंक की बोतल है ना, थम्स अप, राइट, ओके। आपने देखा होगा इसके अंदर अपन जब इसको खोलते हैं तो खोलने से क्या होता है, इसके ऊपर से झाग निकलने शुरू हो जाते हैं, बुलबुले से उठने शुरू हो जाते हैं। ये क्या हुआ भाई, क्या हो गया इसके अंदर, क्या था ऐसा? इसके अंदर क्या थी? गैस, जिसको बहुत ज्यादा <coughs> दाब में भरी हुई थी, राइट। जैसे ही खोला प्रेशर बना, उठ गई। तो यहाँ पर वही चीज है कि आप जब कोई भी गैस को द्रव में घोले हुए हैं तो वो अत्यधिक दाब पर भरी जाती है और जब उसको वापस अपन बाहर निकालते तो अत्यधिक प्रेशर से ही बाहर वो निकलती है। यही डायग्राम क्लियर, देखो यहाँ पर निकलती हुई नजर आ रही है ना CO2 bubbles के रूप में, ओके। और यहाँ पर देखो एक पिस्टन लगा हुआ है, या यूं कहें कि कोई डाट लगा दी, तो उसके अंदर पानी, पानी में गैस के कण जो अंदर धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, दाब डालने से इसके अंदर घुल रहे हैं। दिख रहा है ना, यस और नो, क्लियर। तो अपन भी आज यही डिस्कस करेंगे अभी कि गैसों की द्रव में विलयता क्या है। तो गैसों की द्रव में विलयता का परिभाषा क्या है? बहुत सारे गैस जल में घुल जाते हैं जैसे ही ऑक्सीजन जल में घुली रहती है, मैंने अभी समझाया था। जल में घुली हुई ऑक्सीजन ही है जिसके कारण जल में रहने वाले श्वास ले पाते हैं तथा जीवित रहते हैं। मछली जल की रानी है, बचपन में सुना था ना। और क्या जीवन उसका पानी है, बाहर निकालो मर जाएगी। क्यों भाई? क्योंकि वो बाहर की ऑक्सीजन को नहीं ले सकती है, इसलिए क्या करती है, पानी में घुली हुई ऑक्सीजन लेकर ही जिंदा रहती है, राइट। तो बचपन याद आ गया ना, पर वो ऐसे ही नहीं बनी थी, कविता भी उसके पीछे भी कोई रीजन था, राइट। इसीलिए तो आज समझ में आया ना, असली में तो मछली जल की रानी क्यों है, ओके। चलो जी, बात समझ में आ गई कि जो जीव जो हैं पानी में रहते हैं वो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन से ही क्या रहते हैं, जीवित रहते हैं। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, चलते हैं आगे।
गैसों की द्रव में घुलनशीलता पर दाब का प्रभाव। दाब कैसे? तो दाब ही होगा। ताप का प्रभाव क्यों नहीं पढ़ रहे हो? क्वेश्चन दिमाग में आया ना? पहले दाब का पढ़ो, अब सोचते रहो ताप क्यों नहीं, दाब ही क्यों, राइट? तो सबसे पहले देखो बच्चों, दाब बढ़ने पर गैस की द्रव घुलनशीलता बढ़ जाती है तथा दाब के कम होने पर गैस की द्रव में घुलनशीलता कम होती है। कैसे? आपको स्क्रीन पर एक डायग्राम दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है ना? यहां पर अपन ने एक पिस्टन लगा दिया और पिस्टन लगाकर उसको क्या किया, नीचे की ओर प्रेशराइज किया, उस पर दाब डाला, डाला, दाब डालते डालते देखो नीचे की तरफ आने लगे गैस के कण और वो घुलने लग गए, लग गए ना घुलने के लिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो दाब डालने की वजह से क्या हुआ, गैस के कण धीरे धीरे किसके अंदर जाने लगे, द्रव के कणों के मध्य वो चले गए और वो उसके अंदर घुल गए। इसे हम क्या कहते हैं, गैसों की द्रव में विलयता कहते हैं। बात समझ में आ गई, राइट? अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। पहला, गैस अत्यधिक संपीड़ित होती है, फर्स्ट बात। कैसे? गुब्बारा देखा, गुब्बारे में गैस भरी है, गुब्बारे में कौन सी गैस होती है? फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी, कौन कौन सी गैसें पाई जाती है गुब्बारे में, जल्दी जल्दी जल्दी, राइट? कौन कौन सी? बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हैं, हीलियम और नाइट्रोजन का मिक्सचर होता है, राइट, हल्की गैसों का। तो वो गैसें गुब्बारे में भर दी। अब गुब्बारे को कई बार छोटे बच्चे बड़े वो होते हैं ना, नटखट होते हैं, वो लाते गुब्बारे को इधर उधर प्रेशर करते हैं ना, वो फूट जाता है, फिर रोते हैं, अरे ये फूट गया, अरे तुमने इसको प्रेशराइज किया था भाई, राइट। यानी कि हम क्या करते हैं, गुब्बारे को एक लिमिट तक प्रेशर करो, छोड़ दो, वापस हो जाता है, फिर करो, छोड़ दो, लेकिन एक बहुत ज्यादा कर दिया तो वो फूट जाएगा, राइट, आवाज आएगी बड़िन, है ना, ब्लास्ट। तो वैसा नहीं करो भाई। तो वैसा करने पर तो संपीड़िता क्या हो गई, भंग हो गई। तो संपीड़िता मतलब एक लिमिट तक उस पर प्रेशर डालने से और वापस वो अपनी स्थिति या आकार को क्या कर लेता है, ग्रहण कर लेता है, तो उसे हम क्या कह देते हैं, संपीड़िता। तो गैसों में कंफर्म बात समझ में आई। आगे कहता है कि बढ़ने में प्रति एकक आयतन में गैस के अणुओं की संख्या भी बढ़ जाती है, तो पास पास आएंगे ना, तो पास पास आई तो क्या हो गया, आयतन में वृद्धि हो गई। क्लियर। आगे चलते हैं अगला, द्रव में घुलनशीलता बढ़ती है तब तक जब तक कि नई गतिक साम्य अवस्था प्राप्त नहीं हो, तब तक घुलेगा। ये तो बात सब में ही है, चाहे ठोसों में देखो चाहे गैसों में देखो। जैसे जैसे घुलने की क्षमता बढ़ती जाएगी तो घुल रहा है तो गतिक साम्य कैसे होगा? जब वो रुक जाएगा तब क्या होगा, उसमें गतिक साम्य उत्पन्न होगा। जब लगातार क्रिया हो रही तो साम्य नहीं, क्रिया जब रुक जाती है, रुक कर देखते हैं कि दोनों इक्वल है, तब वो गतिक साम्य में, राइट। चलते हैं आगे। अतः विलयन पर दाब बढ़ने पर गैसों की विलायकता बढ़ती है, इसमें कोई डाउट नहीं। क्लियर हो गया टॉपिक, वेरी गुड। तो फटाफट कमेंट में यस मैम लिखते हैं, जल्दी जल्दी जल्दी। उदाहरण देखो क्या कह रहा है, सॉफ्ट ड्रिंक में कार्बन डाइऑक्साइड को अत्यधिक दाब पर घुलाया जाता है जब तक सॉफ्ट ड्रिंक के बोतल के ढक्कन को खोला जाता है। कोल्ड ड्रिंक याद आ गई, ये एग्जाम्पल हम कर चुके हैं, आपको बात समझ में आ चुकी है। तो ज्यादा टाइम कंज्यूम ना करके फटाफट स्क्रीनशॉट लो ताकि बात समझ में आ जाए। बात हो गई क्लियर, ओके डन। तो ये तो था आपका पूरा टॉपिक जो आपको क्लियर हो गया। अब अपन देखते हैं कि अपन ने जो कुछ भी पढ़ा वो थ्योरेटिकल था, राइट, लेकिन हमने उसको फिर भी प्रैक्टिकली समझने की कोशिश की है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बच्चों को ये बिल्कुल समझ में आ गया है और ये सब चीजें क्लियर हो चुकी है, राइट। आज जितना भी पढ़ाया उसको सबको समराइज करना है। जब नेक्स्ट क्लास में मैं आऊंगी तो मैं पूछूंगी आपने समरी बनाई या नहीं, तो अच्छे से इनको पढ़ना है, अच्छे से नोट्स में लिखना है, क्योंकि मैं प्रॉपर नोट्स भी आपको बना रही हूँ। तो ठीक से सब चीज़ें लर्न करके अच्छे से टॉपिक को तैयार करो बेटा। इनका क्वेश्चन दो नंबर का फिक्स है, आता ही है। अपन जो आगे टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो निर्भरता जो गैसों की द्रव में विलयता पर है उसको हम कैसे डिफाइन करेंगे, उसके लिए हमें एक नियम को जानना जरूरी है। तो पहले हम उस नियम को पढ़ेंगे, उसके बाद आगे के टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, मैं बार बार कह रही हूँ, नीट वाले बच्चों और ट्वेल्थ दोनों बच्चों के लिए जिनको 95 प्लस लाना है, ओके। तो लास्ट तक ऐसे ही जुड़े रहो क्योंकि बेटा सिटिंग साइंस के बच्चों की बहुत जरूरी है, जितनी ज्यादा सिटिंग उतना ज्यादा स्कोर, राइट। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं उसको एक बार देख लेते हैं फटाफट। आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हेनरी का नियम, हेनरी के नियम के बाद हेनरी के नियम के उपयोग और द्रव्य विलयनों का वाष्प दाब, और देन हम पढ़ेंगे राउल्ट का नियम। ये नियम क्या है, किस प्रकार से इसे डिफाइन किया जाता है, हम इसको बिल्कुल समझेंगे, ओके। और उसके बाद में प्रैक्टिस भी करेंगे क्वेश्चंस की। तो जब तक ये टॉपिक्स क्लियर होते हैं तब तक इसी तरह जुड़े रहना है ताकि आपको सारे टॉपिक्स अच्छे से समझ में आ जाए मेरे प्यारे बच्चों को। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले अपना टॉपिक क्या है, हेनरीज लॉ। बच्चों हेनरी का नियम क्या है? एक सामने तस्वीर नजर आ रही है, वो ये तस्वीर कह रही है कि कोई भी व्यक्ति पानी में क्या लगाता है, जब गोता लगाता है यानी पानी के अंदर जाता है, राइट। गोताखोर जो होते हैं पानी के अंदर जाते हैं, उस समय जब वो जाते हैं तो उस समय उनके पीठ पर गैस सिलेंडर होता है जिसके अंदर हीलियम, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का मिश्रण भरा हुआ होता है, राइट, ताकि वो क्या कर सके, आसानी से श्वसन क्रिया कर सके, राइट। लेकिन जब वो जाते हैं तो ये आसानी से कैसे होती है, इससे कैसे पता चला? तो सबसे पहले इसके बारे में हेनरी नामक वैज्ञानिक ने बताया कि जब भी कोई व्यक्ति जब क्या करता है, पानी में गोता लगाता है या फिर कोई भी जीव पानी में अंदर तली में जाता है तो वहां पर गैसों का दाब ज्यादा होता है, इसलिए वो गैसें आपस में अंदर जो होती है अच्छे से अपनी बॉडी के अंदर घुल जाती है और हम श्वसन क्रिया आसानी से कर पाते हैं, राइट। यानी जितना दाब होगा उतनी ही ज्यादा विलयता होगी। ये सब किसने बताया? हेनरी ने, जो कि इसमें दिखाई दे रहा है। व्यक्ति अंदर की तरफ गया और अंदर की तरफ जाते हुए क्या हो गया, यहाँ पर आराम से इस चीज को फील कर रहा है क्योंकि उसे गैसों में जो ऑक्सीजन क्रिया है वो होने में उसको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब वो बाहर आता है तो वापस धीरे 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 क्या होता है, दाब कम होना शुरू हो जाता है, राइट। तो इस चीज को हेनरी ने समझाया और समझाकर गणितीय रूप में भी व्यक्त किया। अब हेनरी के नियम की परिभाषा जो है वो क्या है, फटाफट हम देखेंगे। सबसे पहले हेनरी जो था, उस वैज्ञानिक, अंग्रेज वैज्ञानिक था, उसने क्या कहा, गैसों के द्रवों के साथ जो विलयता है उसको समझाया, तो इस नियम को उन्होंने ही दिया, तो हेनरी नाम से उसे बताया गया, जिसे हेनरीज लॉ कहा जाता है। परिभाषा क्या दी उन्होंने कहा कि स्थिर ताप पर किसी गैस की द्रव में विलयता गैस के दाब के समानुपाती होती है। किसी गैस की विलयता उसके क्या दाब के समानुपाती होती है। विलयता को x माना और दाब को P माना समानुपाती, जितना ज्यादा दाब उतनी ज्यादा विलयता होती है, कोई डाउट नहीं है। लेकिन आगे बढ़ते हैं, इन्होंने इस परिभाषा को थोड़ा सा और मॉडिफाइड किया, और जब मॉडिफाइड किया तो क्या कहा, इस समय डाल्टन और हेनरी दोनों आ चुके थे और उन्होंने मिलकर परिभाषा को मॉडिफाइड करके क्या कहा कि जो विलयता गैस की विलयता गैस के आंशिक दाब पर निर्भर करती है।
पॉइंट टू नोटेड, आंशिक दाब। आंशिक मतलब कोई भी गैस के कण जितने ज्यादा घुले हुए हैं। कैसे? जैसे एक पात्र आपने लिया और उस पात्र में अपन ने क्या कर दिया, द्रव डाल दिया बच्चों, डाल दिया द्रव। जैसे ही द्रव डाला और उसके अंदर अपन ने कोई भी विलय के रूप में क्या ले ली बेटे, गैस ले ली, ठीक है। इस गैस के ऊपर ये गैस के कण हैं, ठीक है, और यहाँ पर लगा दिया पिस्टन। मैम पिस्टन क्यों लगा रहे हैं? पिस्टन लगाना जरूरी है क्योंकि तो गैस के कण तो उड़ जाएंगे ना ऐसे ही, क्योंकि वो कणों में क्या होता है, अट्रैक्शन बहुत कम होता है, इसलिए वो दूर दूर होते तो फटाफट क्या होंगे, एनवायरनमेंट में घुलते चले जाएंगे, इसलिए हम पिस्टन से उसको पहले बंद करेंगे, गैस डाल देंगे। अब आपने इसके ऊपर क्या किया, दाब डाला, डाल दिया दाब। देखो बच्चों, जैसे ही आपने दाब डाला तो ये कण धीरे धीरे इसके अंदर घुलना शुरू हो जाएंगे। जितना ज्यादा प्रेशर उतना ज्यादा क्या होगा, घुलनशीलता। सेकंड थिंग, आंशिक दाब क्या, आपने गैस के कणों पर दाब डाला तो क्या सारे कण द्रव पर दाब डाल रहे हैं? जरूरी तो नहीं। जैसे क्लास में पढ़ते हुए सब बच्चे एक्टिव हों, जरूरी तो नहीं। इसलिए कुछ जो होते हैं वो ज्यादा एक्टिव होते हैं तो वो क्या करते हैं, प्रेशर डालते हैं। तो जो कण एक्टिव है उनके द्वारा डाला गया दाब क्या होता है, आंशिक दाब होता है। क्या होता है बच्चों, मेरे राजा बेटों, आंशिक दाब होता है। डन। तो कोई भी दाब जब कण, गैसों के कण द्रव की सतह पर डाल रहे हैं तो वो गैस के कण उसके अंदर घुल भी रहे हैं, लेकिन वो सभी नहीं, कुछ तो वो डालेंगे दाब भी कुछ, जिसे हम आंशिक दाब कहते हैं। Clear topic? तो अब ये चीज आपको फटाफट स्क्रीनशॉट लेना ताकि आपको ये चीज क्लियर हो जाए कि सभी कण नहीं डालते हैं, कुछ ही कण क्या करते हैं, कुछ कण जो होते हैं क्या करते हैं, दाब डालते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, आंशिक दाब कहते हैं। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। अब चलते हैं अपन आगे, देखते हैं ये परिभाषा क्या कह रही है, जो हमने समझा क्या वही है, राइट। विलयन में गैस के मोल अंश यानी कुछ ही अंश उसकी विलयता का माप माने तो यह एक यह कहा जा सकता है कि किसी विलयन में गैस का मोल अंश उस विलयन के ऊपर उपस्थित गैस के आंशिक दाब के क्या होता है, समानुपाती होता है। बात क्लियर? जो अपन ने वहां डायग्राम बना के समझी थी वही बात यहाँ पर समझाई जा रही है। इसे गणितीय रूप में व्यक्त किया। बार बार ध्यान दो, मोल अंश यानी गैसों का कुछ भाग, विलयता में भी आंशिक दाब यानी गैस के कुछ कणों द्वारा डाला गया दाब कुछ कणों के क्या होता है, समानुपाती होता है। क्लियर? तो चलते हैं हम आगे, अब देखते हैं अपना परिभाषा समझ में आ गई। फटाफट स्क्रीनशॉट लो जल्दी से चलते हैं आगे। इन्होंने कहा कि सामान्य रूप से हेनरी के नियम के अनुसार किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब उस विलयन के गैस के मोल अंश अक्ष के समानुपाती होता है, जो मैं पहले भी बता चुकी हूँ। परिभाषा क्लियर होनी चाहिए, राइट। इसे गणितीय रूप में कैसे व्यक्त किया, तो कहा कि P जो होता है वो KHX, इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि P समानुपाती X। P क्या है बच्चों? P है आपका आंशिक दाब, X क्या है मेरे प्यारे बच्चों? मोल अंश, राइट। अब P के समानुपाती निशान को जब हटाया तो क्या लग गया वहां पर? एक स्थिरांक लग गया। ध्यान दो, कभी-कभी टीचर्स स्थिरांक यूज करते हैं, कभी नियतांक। तो स्थिरांक तब यूज किया जाता है जिसकी वैल्यू फिक्स नहीं होती, वो एक निश्चित अंतराल से बदलती रहती है। लेकिन नियतांक वो वैल्यू होती है जो फिक्स है, कभी बदलती नहीं है, राइट। जिसका मान फिक्स होता है वो कभी बदलता नहीं है, राइट। तो ये है एक स्थिरांक, not a नियतांक। बोलते वक्त हम भी ध्यान देते हैं तो आपको सुनते वक्त भी ध्यान देना है। हो गई बात क्लियर, यहां तक समझ में आ गया। अब ये कह रहा है कि के एच क्या है? के एच हेनरी स्थिरांक है, not a नियतांक, ठीक है। आप अगर इसको लिखते हैं तो ये कहता है आंशिक दाब और मोल अंश के बराबर होता है। अब ये कह रहा है कि समीकरण एक के अनुसार दिए गए दाब पर के एच का मान जितना अधिक होगा, द्रविक गैस की विलेयता उतनी ही कम होगी। जरा ध्यान दे बच्चों, ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि आपने क्या लिखा, P बराबर के एच एक्स, राइट। आपने यदि इस x को यहां ले आए तो P बटा x बराबर के एच, राइट। ये हेनरी स्थिरांक है, ये आंशिक दाब है और ये गैस की विलेयता है, या यूं कहूं गैस के मोल अंशों की विलेयता है, राइट। तो अब देखो ये के एच के साथ में कैसा संबंध है मेरे बच्चों, जल्दी बताओ कमेंट में, फटाफट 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 जल्दी, है ना, जल्दी जल्दी जल्दी। और समझ में आ रहा है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें बच्चों, और लास्ट तक ऐसे ही कंटिन्यूटी के साथ पढ़ते रहे मेरे बच्चों, आपका भविष्य जो है वो बिल्कुल सिक्योर है, राइट। जल्दी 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 चलते हैं। तो व्युत्क्रमानुपाती संबंध है तो ये बढ़ेगा तो ये घटेगा, ये जो परिभाषा है ये यही कहना चाहती है। क्लियर हो गया? ओके डन। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे मेरे प्यारे बच्चे और चलते हैं हम आगे। अब हम पढ़ेंगे गैसों के आंशिक दाब और विलयन में गैस के मोल अंश के बीच में ग्राफ। ये ग्राफ क्या कहना चाह रहा है, देखो जरा आपकी स्क्रीन पर ग्राफ दिखाई दे रहा है क्या? हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। देखो बच्चों, दाब जितना बढ़ रहा है उसके मोल अंश जो हैं वो भी बढ़ रहे हैं, यानी कि आप जितना प्रेशर डालेंगे मोल अंश भी उतना ही ज्यादा उसमें डिसॉल्व होते जाएंगे, घुलते चले जाएंगे। ओके, तो ये ग्राफ जो स्ट्रेट लाइन यहाँ पर दिखाई दे रही है ये इस बात को प्रदर्शित करती है कि गैसों की जो विलयता है वो दाब के समानुपाती होती है। ओके, मोल अंश क्यों यूज किया मैं वापस बता रही हूँ, ध्यान से सुनना, क्योंकि सभी कण एक्टिव नहीं होते हैं, उनमें से कुछ ही कण दाब डालते हैं और कुछ ही कण डिसॉल्व होते हैं, सब नहीं, इसलिए मोल अंश और आंशिक दाब शब्द यूज किया गया है। मैं एक एक शब्दों के अर्थ इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चे जो हैं वो कभी रुके नहीं, थके नहीं। ओके, तो चलते हैं आगे, क्लियर हो गया। अब ये कह रहा है के एच का मान भिन्न भिन्न होता है और मान गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है। It's a very important, very very important, आप जो है इसका याद रखें। हमेशा पूछा जाता है, एक नंबर क्वेश्चन नीट में भी आता है ये क्वेश्चन, ध्यान दे बच्चों कि केएच की जो वैल्यू है वो किस पर निर्भर करती है, गैस की प्रकृति, गैस की अवस्था, या दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो हमेशा ध्यान रखो गैस की प्रकृति पर निर्भर करती है। बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार, बहुत बार मैं ये कह रही हूँ, इसलिए स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लें और चलते हैं हम सब आगे। अब ये कह रहा है क्या, अगला टॉपिक क्या है मेरे बच्चों, ये कह रहे हैं कि गैसों की द्रव में जो विलयता है उस पर ताप का प्रभाव। ताप का प्रभाव क्या, जरा ध्यान से सुनना। ताप का प्रभाव का मतलब क्या होता है, जैसे अपन ने एक पात्र लिया, ले लिया और इस पात्र में अपन ने क्या कर दिया, गैस और द्रव का विलयन डाल दिया, है ना। ये विलयन है जिसमें आपने क्या डाला हुआ है, द्रव प्लस गैस। डन मेरे बच्चों। अब हमने इसको हीट करना शुरू कर दिया, हम इसको गर्म कर रहे हैं, ठीक बात है। और यहाँ पर एक पिस्टन भी लगा ही देते हैं, ठीक, क्योंकि गैस है ना अंदर। चलिए जी, जैसे ही आपने हीट करना शुरू किया तो हम देखते हैं कि पिस्टन जो है वो ऊपर की ओर जाता है, यानी कि गैस के कण जो हैं वो ऊपर की ओर मूव ऑन करते जाते हैं। इसका मतलब जो घुले हुए थे अब वो क्या हो रहे हैं, वो अपना स्थान वहां से छोड़ रहे हैं। सही बात है। एक और देखते हैं, यहाँ पर अपन ने पात्र लिया, इसको हीट करना शुरू किया और यहाँ पर गैस भर दी, ठीक है जी, और यहाँ पर पिस्टन। अब हम इसको गर्म कर रहे हैं तो गैस के कण ऊपर ही सतह पर ही है, आपने इसको गर्म किया तो कण और ऊपर जाएंगे, यानी पिस्टन यहाँ पर आ जाएगा, आ गया पिस्टन ऊपर, यानी गैस के कण ऊपर की ओर। जो घुले हुए थे अब क्या है, घुलना बंद कर दिया और अपने स्थान को छोड़कर बाहर निकलना शुरू कर दिया। यानी कि जब आप ताप बढ़ाएंगे तो गैस जो द्रव में घुली हुई है वो क्या हो जाती है, अपना स्थान छोड़ देती है, घुलना बंद कर देती है। यानी ताप बढ़ाने से विलयता क्या होती है बच्चों, घट जाती है। राइट, बात समझ में आ गई होगी, टॉपिक क्लियर हो गया होगा। वहीं पर यदि क्या हो, अगर आप ताप कम कर दें तो गैसों की विलयता ज्यादा होगी, क्योंकि कण उस सतह पर ज्यादा दाब डालेंगे। डन, ओके, चलते हैं आगे। ये बात आपको क्लियर हो गई है। ये स्क्रीनशॉट ले लेना बच्चों, जल्दी से देखिए फटाफट फटाफट फटाफट। डन, अब चलते हैं अपन आगे। जो पढ़ाया, जो समझाया, क्या वही थ्योरी है? थ्योरी को यदि प्रैक्टिकली समझ लिया जाए तो थ्योरी याद ही होती है, इसलिए फटाफट चेक करते हैं। ताप के बढ़ने पर द्रव में गैस की विलयता कम होती है तथा ताप के कम होने पर विलयता बढ़ती है। राइट, बात समझ में आ गई होगी। सेकंड क्या कह रहा है कि द्रव में घुलना गैस को संघनन की तरह होता है। गैसों का घुलना संघनन की तरह, कंडेंसेशन जानते हैं। कोई भी अपन गैस लेते हैं जो द्रव में घुली हुई उसको ठंडा करते हैं तो वो वाष्पशील कण क्या होते हैं, बूंद बूंद करके उसकी सतह पर आ जाते हैं। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल हम कैसे डेली में, सर्दियों में डेली देखते हैं। आप एक पतीला लेते हैं, उसमें पानी भरा हुआ होता है, उसे गर्म करते हैं, उसके ऊपर ढक्कन लगा देते हैं। फिर जब वो गर्म हो जाता है तो उसे आप बंद कर देते हैं। कुछ समय बाद आप क्या देखते हैं, क्या देखते हैं? आप देखते हैं कि आपने जो प्लेट रखी थी उसके ऊपर छोटी-छोटी बूंदें इकट्ठी हो जाती है, यानी वो क्रिया क्या है, संघनन है। राइट, गर्म चीज को क्या करना, ठंडा कर देना। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी, है ना। एग्जाम्पल से जल्दी समझ में आता है। और यह एक ऊष्माक्षेपी क्रिया है। ऊष्माक्षेपी मतलब ऊष्मा का उत्सर्जन करती है, ऊष्मा को ग्रहण नहीं करती, जबकि ठोसों में ऊष्मा शोषी थी। याद रखना, याद रखना, ओके, जिससे ऊर्जा निकलती है। और ये तापमान होने पर, ताप कम होने पर गैस की द्रव में विलयता बढ़ेगी, ताप बढ़ने पर कम होती है। क्लियर हो गया।
यही कारण है कि जलीय जीव अधिक ताप वाले जल की अपेक्षा कम ताप वाले जल में अधिक आराम से अच्छा महसूस करते हैं, राइट। देखा है ना, जैसे ये क्या कह रहा है स्क्रीन पर देखो, यहाँ पर जो मछलियां हैं वो पानी के अंदर देखो, है ना, सतह पर है, नीचे तली में रह रही है, ऊपर सरफेस पर नहीं है। क्यों? क्योंकि ये क्या करती हैं, ये अंदर इसलिए रहती हैं ताकि ये आसानी से गैसों को क्या कर सके, श्वसन क्रिया कर सके, आसानी से गैस को ले सके, क्योंकि वहां पर दाब ज्यादा ताप कम है, जबकि ऊपर ताप ज्यादा दाब कम है। इसीलिए जीव जो होते हैं वो नीचे तली में रहना ज्यादा पसंद करते हैं ताकि वे आसानी से जीवन यापन कर सके और जीवन जीने के लिए ऑक्सीजन को ग्रहण कर सके। मेरे बच्चों को बात समझ में आ गई होगी, तो चलते हैं आगे। हेनरी के नियम का उपयोग, पहला उपयोग क्या है? क्योंकि दाब बढ़ने पर द्रव में गैस की विलेयता बढ़ती है, हम बार बार पढ़ चुके हैं, बात समझ में आई हुई है। सोडा जल तथा शीतल पेय में CO2 gas. हम सब कोल्ड ड्रिंक को बहुत पसंद करते हैं, वैसे वो अच्छी चीज नहीं है पर कभी-कभी चलता है, है ना। कुछ कुछ शौक से भी काम होते ही है ना। तो कोल्ड ड्रिंक की बोतल जब लाते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, उसका ढक्कन बहुत टाइटली बंद होता है। जैसे ही हम उसे खोलते हैं तो क्या होता है, उसमें गैस जो होती है वो टाइटली बहुत ही प्रेशर से भरी गई है, तो जैसे ही खोलते हैं तो वो बाहर आना, इसीलिए धीरे धीरे खोलते हैं, है ना, है ना। सब बिल्कुल सबको पता है, तभी कमेंट कर रहे हैं, यस मैम, सबको पता है। मेरे प्यारे बच्चे इतना मन लगाकर पढ़ रहे हैं बच्चों, थैंक यू है आप लोगों को कि आप इतनी मेहनत करके एक साथ मेरे साथ जुड़े हुए हैं और पढ़ रहे हैं बच्चों, ठीक है। तो इसलिए अपन सब जानते हैं, तो ये क्या है, एक द्रव में गैस के विलयन का एग्जाम्पल है। ओके डन, आगे चलते हैं। आगे क्या कह रहा है, दूसरा उपयोग है बैंडस। सो सबसे इंपॉर्टेंट है उपयोग जो है वो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है इनमें से, राइट। तो वो क्वेश्चन क्या है, बैंडस है और एक और है कि पर्वतों पर जो लोग रहते हैं उनके लिए भी एक यही उपयोग है, जिसमें अपने को हेनरी का जो लो है वो बहुत ही इफेक्टेड रूप से दिखाया गया है। तो सबसे पहले बैंडस जो है उसके बारे में बात करेंगे। तो बैंडस कहाँ पर किन लोगों को ज्यादा ये रोग या ये डिजीज जो होता है ये फेस करनी पड़ती है, तो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि गोताखोर पानी में गोता लगा रहे हैं, है ना। जो चीजें होती है ना, शंख वगैरह होते हैं तो समुद्र से ही तो लाए जाते हैं, वो कौन लाके देता है, ये गोताखोर अपने जान पर खेल कर जाते हैं। देखो सब मेहनत करते हैं ना ताकि हम अच्छे से चीजों को समझ सकें, राइट, जान सकें। तो ये गोताखोर पानी में जाते हैं, राइट। जब ये जाते हैं तो क्या होता है, ध्यान से सुनेंगे सब बच्चे, राइट। क्या होता है जब ये पानी में जाते हैं तो उस समय अपन सब जानते हैं सरफेस पर दाब कम, अंदर जो होता है तली में दाब धीरे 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 बढ़ना शुरू हो जाता है। जैसे ही दाब बढ़ेगा तो गैसों की विलयता द्रव में यानी अपने रक्त में क्या होती जाती है बच्चों, बढ़ती जाती है। रक्त में आसानी से घुलती जाएगी, ऑक्सीजन, हीलियम, नाइट्रोजन का जो मिश्रण है वो आसानी से गैसें घुल जाएगी। अब जब वो, ये तो था तली के अंदर की बात, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जैसे ही हम सरफेस में ऊपर की ओर आते हैं तो क्या होता है, आप सबने बच्चों कई बार महसूस किया होगा कि जब आप स्विमिंग करते हैं तो आपकी स्किन पर खुजली आने लग जाती है, या अंदर आप कभी भी गोता लगा रहे होते हैं तो रेड रेड स्पॉट भी कई जगह बन जाते हैं और अपने को पेन होना शुरू हो जाता है कुछ समय बाद। ये क्या है, ये क्या हो गया है, ये किस वजह से होता है? तो अपन देखते हैं कि ये जो है, अपन देखते हैं कि अपनी जो स्किन है उसके अंदर जो अपनी नलिकाएं हैं, रुधिर वाहिनियां हैं, उनके अंदर जो नाइट्रोजन गैस होती है उसके बबल्स बन जाते हैं और आपकी जो रक्त है वो आगे नहीं प्रवाहित हो पाता है और हमारे स्किन पर स्पॉट बन जाते हैं और ये जानलेवा भी होते हैं। राइट, बात समझ में आई कि बेंडस रोग क्या है कि जब कोई भी व्यक्ति समुद्र में गोता लगाता है तो उस समय जब वो तली में जाता है तब तो गैसें आसानी से घुल जाती है, लेकिन जब वो सतह पर आता है तो दाब कम होने के कारण क्या गैसें वापस बॉडी से उतनी तेजी से नहीं निकल पाती है, जिसके कारण जनरली ऑक्सी नाइट्रोजन जो गैस होती है उसके बुलबुले क्या होते हैं, नसों में बनना शुरू हो जाते हैं, जो कि आपको स्क्रीन पर क्लियरली नजर आ रहा है कि इस तरह से बबल्स, नाइट्रोजन बबल्स बन जाते हैं और वो क्या हो जाते हैं, पीड़ादायक होते हैं और जानलेवा भी हो सकते हैं। I hope आपको ये चीजें क्लियर हो गई है, राइट बच्चों। तो ये क्या है जरा देखते हैं थ्योरी में। बैंडस एक चिकित्सकीय अवस्था होती है जिसका सामना गोताखोरों को करना होता है। समुद्र में दबाव अधिक होता है जिसके कारण गैसें घुल जाती हैं। श्वास के साथ गई वायुमंडलीय गैसों की विलयता भी अधिक हो जाती है। कोई दिक्कत नहीं, बात समझ में आ गई। लेकिन जैसे ही सतह पर आते हैं तो दाब धीरे धीरे कम होने लगता है और घुली हुई गैसें बाहर निकलने लगती है। रक्त में नाइट्रोजन गैस के बुलबुले बन जाते हैं क्योंकि जितनी स्पीड में अपन ऊपर आते हैं उतनी स्पीड में गैसें रिलीज नहीं हो पाती हैं, क्योंकि वो अपने लंग्स में ब्लड के साथ उतना जल्दी कनेक्ट नहीं हो पा रही है ताकि वो बाहर निकल सके। इसलिए क्योंकि सांस के द्वारा ही अपने को जो श्वसन क्रिया हम करते हैं उसी से ही बाहर निकलना है वो, लेकिन इतनी स्पीड में नहीं होगी जितनी स्पीड में आप बाहर आ रहे हैं, तो वो वहीं पर क्या होती है, बाहर नहीं निकल पाने की वजह से क्या होता है, एक बबल्स भी बनने लग जाते हैं और वो क्या होते हैं, कष्टकारक और जानलेवा होते हैं। चिकित्सीय अवस्था को बेंडस कहते हैं, राइट। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे मेरे बच्चे ताकि आपको बात समझ में आ जाए। ये क्लियर हो गया आपको, अच्छे से आपको समझ में आ गया, इसीलिए आपको क्लियर भी है। डन। अब चलते हैं आगे। अगर ऐसा है तो फिर जाना ही नहीं चाहिए, नहीं ऐसा नहीं है, क्योंकि इसने वैज्ञानिकों ने रिसर्च भी किया है, इसके समाधान भी है। लेकिन कई बार ऐसी स्थितियां आ जाती हैं तो ये स्थिति आई तभी इसका समाधान आया। तो कहा कि जो गैसेस होती है उन्हें एकदम डाइल्यूट कर दो, मिल तो वैसे भी जा रही है, घुल तो जा ही रही है वो, क्योंकि दाब ज्यादा है, लेकिन जब ऊपर आ रहे हैं तो दिक्कत नहीं होना, तो एकदम डाइल्यूट कर दो गैसों को, उसमें ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और हीलियम तो रहेगा लेकिन डाइल्यूशन ज्यादा रहेगा, तो वो आसानी से क्या होते हैं, वापस आकर के अपना जीवन जी सकते हैं। बात क्लियर हो गई? फटाफट रीडिंग कर देते हैं, क्या कहना चाहता है। अधिक मात्रा में जहरीले प्रभाव से बचने के लिए हीलियम मिलाकर तनु की गई हवा, जिसमें one eleven point seven percent helium, fifty six point two percent nitrogen, thirty two point one percent oxygen होती है। क्लियर बच्चों? फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। डन, ओके, आगे चलते हैं। अगला उपयोग क्या है? अगला उपयोग जो है वो क्या है, वो ये कहना चाह रहे हैं कि गैसों का दाब तो क्या है, तली में ज्यादा है, तो ऊपर आते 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 कम हो रहा है, तो ये कम हो रहा है तो गैसों की विलयता भी कम होगी, राइट, सांस लेने में दिक्कत होगी। इसीलिए कहा जाता है कि जिनको अस्थमा जैसी प्रॉब्लम है वो पहाड़ी क्षेत्रों में ना जाएं, या फिर जब भी प्लेन में भी वो बैठते हैं तो भी कहा जाता है कि जिसको अस्थमा की बीमारी है वो पूरे प्रोटेक्शन के साथ बैठे, क्योंकि उन्हें कहीं भी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए चीजों का ध्यान में रखा जाता है, राइट। तो यहाँ भी ऐसा ही कहा, लेकिन ऐसा होने पर जो लोग पहाड़ी क्षेत्रों में रहते हैं वो रहना तो बंद नहीं करेंगे, करेंगे ना, लेकिन उनको क्या होता है, <clears throat> एक रोग का सामना करना पड़ता है जिसका नाम है एनॉक्सिया। ये रोग क्या होता है बच्चों, जैसे जैसे पहाड़ों पर ऊपर जाते हैं तो दाब कम होता जाता है और दाब कम होने से गैसों की विलयता घटती जाती है। तो जो क्षेत्र, पहाड़ी क्षेत्रों में जो लोग रहते हैं उनमें क्या होता है कि यह एक रोग उत्पन्न हो जाता है। वहां पर लोगों को सोचने समझने की क्षमता जो होती है जनरल व्यक्तियों से थोड़ी सी कम होती है, राइट। और इस रोग को हम क्या कहते हैं? एनॉक्सिया रोग। एक नंबर का क्वेश्चन आता है, या तो बेंडस क्या होता है और एनॉक्सिया क्या होता है। फटाफट देखिए क्या लिखा गया। ऊंचाई पर दाब कम हो जाता है, इसी कारण अधिक ऊंचाई जगहों पर हवा का दबाव सतह वाले स्थान से कम होता है। पहाड़ों पर रहने वाले लोग पर्वतारोहियों के रक्त तथा टिश्यू में ऑक्सीजन की सांद्रता क्या हो जाती है बेटा? कम हो जाती है, जिससे वे कमजोर हो जाते हैं और सही सही से सोच नहीं पाते हैं। इस कारण इस स्थिति को हम क्या कहते हैं? एनॉक्सिया कहते हैं। शायद बात समझ में आ गई है, टॉपिक क्लियर है। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी मेरे प्यारे बच्चे, जल्दी जल्दी जल्दी। मेरे बच्चे बहुत ही अच्छे हैं, इसीलिए इतना डेडिकेशन के साथ पढ़ रहे हैं, राइट। हिम्मत नहीं हारनी है, थकना नहीं है, अभी तो पूरी मंजिल क्या है, थोड़ी दूर है, राइट। चलते हैं आगे। आगे देखो अगला टॉपिक क्या है, द्रव्य विलयन का वाष्प दाब। बच्चों द्रव्य विलयन, पहली बात तो ये, सेकंड वाष्प दाब क्या होता है, ध्यान दो। द्रव्य विलयन में द्रव द्रव हो सकता है, द्रव गैस हो सकता है और द्रव ठोस हो सकता है। द्रव और गैस हम बात कर चुके हैं, राइट। अब हम करेंगे द्रव का द्रव में और द्रव का ठोस में, दो टाइप हो गए, द्रव का द्रव में और द्रव का ठोस में। ये बात भी हम करके आए वैसे तो। ये तो आपका विलायक है और ये आपका विलय है, सही बात है ना बच्चों। और ये क्या है, दोनों विलायक है, क्लियर हो गई। ये और ये विलय है, ठीक बात है, कोई दिक्कत नहीं है बेटा। एक पात्र लिया और उसके अंदर द्रव का द्रव में, जैसे पानी लिया और उसमें अल्कोहल डाल दिया। सर निम नेचुरल बहुत ही क्लियर सी प्रोसेस है, अल्कोहल डाल दिया, डाल दिया। आपने इसको हीट किया, पिस्टन लगा दिया ऊपर, ताकि आप इसको एनालाइज कर सकें कि ये हो क्या रहा है। ठीक है, आपने हीट करना शुरू कर दिया, गर्म करना शुरू कर दिया। इसमें क्या है, द्रव पानी और द्रव ही क्या है, alcohol, right, C two H five O H. थोड़ा सा अब फॉर्मूले बेस पे आना शुरू कर देना ताकि चीजें क्लियर रहे। ठीक है, द्रव द्रव दोनों हो गए। आपने जब इसको हीट किया तो क्या होगा, पानी से ज्यादा पहले ही अल्कोहल क्या हो जाएगा, वाष्प में बदलना शुरू हो जाएगा और पिस्टन पर दाब लगना शुरू हो जाएगा, राइट।
क्या मतलब है? किसी भी द्रव्य विलयन में उपस्थित विलय के कणों के द्वारा द्रव की सतह पर डाला गया दाब क्या कहलाता है? द्रवीय विलयनों का वाष्प दाब कहलाता है। ये परिभाषा मैं अभी डायग्राम से भी समझाऊंगी, मैं केवल इसको समझा रही हूँ, ठीक है। वहीं पर यदि आप पात्र लें और उस पात्र में आप क्या कर दें, ठोस ले लें और द्रव ले लें, तो ठोस और द्रव क्या, पानी में नमक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। पर जब आप इसको गर्म करोगे तो पानी वाष्पित होगा, द्रव जो पानी आपने लिया है वो तो वाष्पित होगा पर ठोस वाष्पित नहीं होगा, ठीक है। तो उसकी प्रेशर जो होगा थोड़ा कम होगा, किसकी तुलना में, द्रव्य द्रव्य विलयन की तुलना, ठीक है। तो आज अपन पहले डिस्कस यही करेंगे, द्रव द्रव का विलयन। क्लियर? फटाफट इसको आप क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आपको बात समझ में आ जाए। आप यहाँ पर ए लिख दें, यहाँ पर बच्चों बी लिख दें, तो आप देखेंगे ए का वाष्प दाब ज्यादा है किसकी तुलना में, बी, क्योंकि यहाँ पर ठोस मिला हुआ है जिसका क्या है, जो वाष्पशील नहीं है। डन। अब यहाँ पर जिसका वाष्प दाब ज्यादा उसके बारे में अपन बात करेंगे कि ये वाष्प दाब होता क्या है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो फटाफट फटाफट फटाफट। ले लिया? ओके डन। तो चलते हैं अपन पहली परिभाषा की ओर, जो कि आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। क्या कह रहा है, विलायक में द्रव होने पर द्रव्य विलयन बनता है और एक गैस, ठोस, द्रव कुछ भी विलय हो सकता है। द्रव्य विलयन में एक या अधिक अवयव वाष्पशील हो सकते हैं और प्राय विलायक वाष्पशील होता है, लेकिन विलय वाष्पशील हो भी सकता है और नहीं भी। हम तो बात समझ कर आए हैं मैडम, है ना? बिल्कुल बिल्कुल। चलो जी फटाफट फटाफट क्लियर हो गया। अब देखो आगे क्या कह रहे हैं। जब एक द्रवीय विलयन को एक बंद पात्र या जार में रखा जाता है तो विलयन के कुछ अणु वाष्पीकृत होकर विलयन के ऊपर स्थित खाली जगह में जमा हो जाते हैं। अभी बताया था ना कि कण जो है ऊपर की ओर जाएंगे तो सतह पर क्या डालेंगे, एक दाब डालते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, सोचो क्या कहते हैं। जब तक स्क्रीनशॉट मारो और सोचते रहो फटाफट फटाफट जल्दी। अब चलते हैं आगे, तो गति करते हैं तो वो संघनित होकर क्या करते हैं, उनके ऊपर इकट्ठे हो जाते हैं और एक दाब डालते हैं। तो परिभाषा जो है वो अपन एक बार देखते हैं कैसे हम खुद बना सकते हैं। द्रव्य विलयन, द्रव प्लस द्रव, ठीक है, और हमने इसको गर्म किया, ठीक है।
जैसे ही गर्म किया तो क्या परिभाषा क्या, ध्यान देंगे, किसी द्रव के क्या वाष्पशील कण, वाष्पशील कण क्या करते हैं, द्रव की सतह पर क्या करते हैं, एक दाब डालते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, वाष्प दाब कहते हैं। बात समझ में आ गई होगी और इस क्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। बात क्लियर? किसी भी द्रवीय पदार्थ के वाष्पशील कण द्रव की सतह पर क्या करते हैं, दाब डालते हैं, जिसे हम कहते हैं वाष्प दाब, और यह प्रक्रिया वाष्पीकरण कहलाती है। क्लियर? बात समझ में आ गई है तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से देखें। हो गया? ओके डन। आप देखो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है वाष्पीकृत होने वाले अणुओं द्वारा विलयन की सतह पर लगाया वाला दाब द्रव्य विलयन का वाष्प दाब कहलाता है। क्लियर? बात परिभाषा देखो याद ही नहीं करनी पड़ रही है, हमें पूरी परिभाषा एक डायग्राम से समझ में आ गई है। क्लियर मेरे बच्चों? जल्दी से जल्दी फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि हम जल्दी से आगे बढ़ चुके। आगे जल्दी जल्दी हो गया जी, फटाफट कमेंट में लिखो भाई जल्दी जल्दी कि यस मैम समझ में आ रहा है मैम, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी। ओके चलते हैं आगे। द्रव विलयनों का वाष्प दाब, ये तो समझ में आया हुआ है, क्लियर है ना? द्रव की सतह पर डाला गया दाब वाष्प दाब कहलाता है। चलो जी आगे। एक बंद पात्र में द्विअंगी विलयन लेने पर विलयन के दोनों अवयव तब तक वाष्पीकृत होते जब तक कि दोनों के मध्य क्या नहीं हो जाए, साम्य अवस्था ना आ जाए। क्या कहना चाह रहा है? पात्र में क्या द्रवीय विलयन, परिभाषा को मैं डायग्राम से इसीलिए बता रही हूं ताकि आपको क्लियरली समझ में आ जाए। फटाफट जल्दी से जल्दी लाइक करते जाओ, कमेंट करते जाओ जोश के साथ। ओके, द्रव्य विलयन। अब बच्चों क्या होगा, आ यहाँ पर वाष्पशील कण दाब डाल रहे हैं, डाल रहे हैं। वाष्पशील कणों के द्वारा डाला गया दाब, ठीक है, और अवाष्पशील कण जो एक्टिव नहीं है नीचे, ठीक है, विलयन में उपस्थित अन्य कण जब आपस में क्या हो जाते हैं, कणों का दाब और विलयन में उपस्थित अन्य कण यदि ये एकदम इक्वल हैं तो वहां पर क्या हो जाएगा, साम्य स्थापित हो जाएगा। लेकिन जब तक ऐसा नहीं होगा तब तक वाष्पशील कण होते रहेंगे, वाष्प दाब बनता रहेगा और लास्ट में एक स्थिति आएगी जब दाब जो कण डाल रहे हैं उनकी संख्या और जो नीचे बचे हुए जो दाब नहीं डाल रहे हैं उनकी संख्या इक्वल, तो वहां पर क्या स्थापित हो जाता है, साम्य स्थापित हो जाता है। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। समझ में आ गई बात? ओके डन। चलते हैं आगे, फटाफट देखो आगे क्या कह रहा है राउल्ट का नियम। द्रवों का द्रव में विलयन, ये सबसे पहले किसने बताया? वाष्प दाब समझ में आ गया, हमने समझ में आ गया ना, क्योंकि हम लोग ने क्या पढ़ा, द्रव का द्रव में, द्रव का ठोस में, द्रव का द्रव में पढ़ा तो वहां वाष्पशील कण आए, वाष्पशील आए तो वाष्प दाब बना, और वाष्प दाब कणों पर निर्भर करता है। कैसे, कैसे निर्भर करता है, ये सबसे पहले बताया राउल्ट नामक वैज्ञानिक ने। और उन्होंने कहा कि कोई भी द्रव्य विलयन में अगर वाष्पशील कण हैं तो वो अलग-अलग तरीके से व्यवहार करता है। कैसे करता है, वो नियम क्या है, हम अभी समझेंगे। फ्रांसीसी वैज्ञानिक ने द्रव द्रव जो द्विअंगी विलयन है उसमें वाष्प दाब मोल अंश के बीच मात्रात्मक संबंध को व्यक्त किया। कैसे, ध्यान दो। एक पात्र है जिसके अंदर द्रव है, ये द्रवीय विलयन है। ठीक है बच्चों, यस, जरा ध्यान दो। क्या बच्चों सभी द्रवीय विलयन में उपस्थित कण, चाहे वो विलायक के हों चाहे वो विलय के हों, जब मिल जाते हैं तो क्या सब एक्टिव होते हैं? नहीं, उनमें से कुछ ही कण एक्टिव होते हैं। लेकिन जितने भी घटक आप इस विलयन में डालेंगे वो सब घटक इंडिविजुअल अपना क्या करेंगे, दाब शो करेंगे, प्रदर्शित करेंगे। कैसे? इस द्रव्य विलयन में ए, बी, सी और डी कितने घटक ले लिए? चार घटक ले लिए। चारों घटकों के द्वारा दाब जो डाला जाएगा P A, P B, P C और पी डी होगा।
और इनके मोल अंश क्या होंगे? इन घटकों के मोल अंश X A, X B, X C और एक्स डी होंगे। राइट, बात समझ में आ गई। तो राउल्ट ने क्या कहा? राउल्ट ने कहा किसी द्रव्य विलयन में उपस्थित उनके घटकों का आंशिक दाब उन्हीं घटकों के या प्रत्येक अवयव के मोल अंश के क्या होता है? समानुपाती होता है। इसे क्या कहते हैं? राउल्ट का नियम कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सबसे पहले राउल्ट नामक वैज्ञानिक ने दिया था। बात समझ में आ गई होगी। उन्होंने क्या कहा? किसी द्रव्य विलयन में उपस्थित प्रत्येक अवयव का आंशिक दाब, प्रत्येक घटक का आंशिक दाब क्या होता है? उस अवयव के मोल अंश के समानुपाती होता है। दाब जितना ज्यादा, मोल अंशों की संख्या भी उतनी ही ज्यादा होती है। राइट, शायद परिभाषा क्लियर हो गई है। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आपको बात क्लियर हो जाए मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी से देखें। ओके, तो परिभाषा कुछ इस प्रकार है। क्या है जी? क्या है? वाष्पशील द्रवों के विलयन में प्रत्येक अवयव का आंशिक दाब उसके मोल अंश के क्या होता है? समानुपाती होता है जी, होता है बिल्कुल। इसे इन्होंने गणितीय रूप में व्यक्त किया। ये क्वेश्चन भी आता है, राउल्ट का नियम क्या है और बताइए, इसका गणितीय रूप समझाइए कि प्रत्येक घटक का आंशिक दाब उसके मोल अंश के समानुपाती होता है। तो इन्होंने भी बिल्कुल उसको समझाया। कैसे समझाया हम लोग अभी इसको देखते हैं। देखो, मान लो आप एक पात्र ले रहे हैं, ठीक है, एक पात्र ले रहे हैं और उस पात्र में बेटा क्या है अपने पास दो घटक हैं, उनको अपन क्या कहते हैं, वन और टू कह दिया। दो घटक ले लिए। पात्र में द्रव एक और दो द्विअंगी हो गया, उसमें एक का आंशिक दाब राजा क्या होगा बेटे, P1, तो दूसरे का क्या होगा बेटा, P2 हो गया। तो इनके मोल अंश क्या होंगे, x1 और x2। यहां तक सबको बात समझ में आ गई राउल्ट के नियम के अनुसार, हाँ या ना, क्लियर। फिर इन्होंने कहा कि तो बताइए कि इस द्रव्य विलयन का कुल वाष्प दाब क्या होगा, तो PT, जिसे अपन क्या लिख सकते हैं, P1 plus P2। Done, yes और नो, फटाफट कमेंट में लिखते जाएं और स्क्रीन शॉट ले लें जल्दी से। ओके, चलते हैं आगे। अब ये क्या कह रहा है, ये क्या कहना चाहता है, ध्यान देंगे। राउल्ट के नियम से अपन ने पता चल गया P1 समानुपाती x1, no doubt, clear है, मैं पीछे बता कर आई हूं। उसके बाद P1 समानुपाती x1, तो जो समानुपाती स्थिरांक है उसे हमने हटाया तो क्या आया, P node one. P naught one क्या है, शुद्ध अवस्था में विलायक का वाष्प दाब। P1 विलायक तो P2 विलय, डन। X1 विलायक का आंशिक मोल अंश और X2 विलय का मोल अंश, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ रहा है, क्लियर हो गया। उसी प्रकार विलयन के अवयव दो के लिए भी होगा, क्योंकि अगला बोल रहा है ना कि प्रत्येक घटक क्या दाब डालता है, क्या उसके समानुपाती होता है, तो राउल्ट ने कहा यस होता है, गणितीय रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है, तो हम उसी को समझ रहे हैं। तो P2 समानुपाती x2, ये विलय शुद्ध अवस्था में जब है तो उसका वाष्प दाब। Okay done, clear. P1 P2 एक दो शुद्ध अवयवों क्रमशः क्या है, आंशिक वाष्प दाब है। डाल्टन के आंशिक दाब के नियम के अनुसार कुल वाष्प दाब PT है, जो P1 plus P2, मैंने अभी पीछे समझा दिया। डाल्टन का आंशिक दाब का नियम पता है ना, एक पात्र में जितने भी होंगे उन सब का योग उसका क्या होगा, कुल वाष्प दाब होगा। क्लियर, बात समझ में आ गई, यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं है तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे और समीकरण एक और दो को ध्यान रखेंगे, क्योंकि अब हमारे पास PT है तो P1 और P2 का मान, P1 और P2 का मान इसमें रख सकते हैं ना अपन समीकरण में, तो कैसे रखेंगे बच्चों, देखो P naught X one P two X two लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। अब चलते हैं आगे। जब अपन डाल्टन का आंशिक दाब का नियम पढ़ रहे हैं तो अपन जानते हैं कि किसी भी विलयन में कितने भी मोल अंश हो उनका योग सदैव क्या होता है, एक होता है। ये हम इलेवेंथ पे भी पढ़कर आए बहुत अच्छे से, और जिसको नहीं आता है वो इलेवेंथ के वीडियो में जाकर मोल अंश को बहुत अच्छे से पढ़ सकता है, क्योंकि मैंने वहां पर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है बच्चों। अगर नहीं आता है तो जाके प्लीज आज ही देख लेना ताकि क्लियर हो जाए टॉपिक और ये भी समझ में आ जाए। ओके डन, तो यहाँ पर हो गया क्लियर। तो अपन ने क्या किया, अपन यहाँ से किसका मान निकाल सकते हैं बच्चों, x1 का मान निकाल सकते हैं, जो क्या आया one minus x two. Clear. P T one minus x two, इसकी वैल्यू अपन यहाँ पर रख दिए हैं, तो अपने पास x two P naught two आ चुका है। जैसे ही अपने पास आया ये, तो अपन ने इसको इससे मल्टीप्लाई किया, इसको भी इससे मल्टीप्लाई किया, तो अपने पास क्या आया, ये आ गया यहाँ पर x two P naught two. Clear.
P naught one, P naught one X two, इसको और इसको ध्यान दो, इन दोनों में क्या कॉमन है बच्चों? एक्स टू कॉमन है ना, यस और नो है कि नहीं? तो यहाँ पर एक्स टू कॉमन आ गया, पी नोड वन बाहर रह गया, P naught one minus P naught two, clear हो गया। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको यहाँ पर ले आए, इस तरफ ले आए, तो ये क्या होगा, प्लस में आ जाएगा, और वो क्या होगा, P naught one plus P naught two, क्योंकि यहाँ पर इससे यदि अपन मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसको यदि आप बाहर लेकर आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस में आ जाएगा। P naught one plus P naught two plus P naught one X two. Clear, बात समझ में आ गई होगी, हाँ या ना? आप इसको बहुत अच्छे से खोलकर भी लिख सकते हैं, कोई डाउट नहीं है। मैं आपको इसको दिखा देती हूँ ये कैसे आया है। पी नोड वन, अब अपन लिख रहे हैं यहाँ पर एक्स टू इधर, यहाँ पर माइनस लगा हुआ है, यहाँ पर अपने पास है पी नोड और यहाँ पर अपने पास क्या है, प्लस पे पी नोड वन, राइट। यहाँ पर ये माइनस का है, ये माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, तो ये आ गया P naught one plus P naught two plus P naught one, और ये ब्रैकेट में आके यहाँ लग गया एक्स टू, राइट। ये बात क्लियर हो गई होगी। डन मेरे बच्चों, ओके जी ओके। अब चलते हैं आगे। उसी प्रकार अपन वापस क्या कर सकते हैं, एक्स वन से एक्स टू भी निकाल सकते हैं, एक्स टू से एक्स वन भी निकाल सकते हैं, क्योंकि हम सब जानते हैं X one plus X two is equal to one. लेकिन यहाँ पर रुकना होगा, क्यों? क्योंकि हमें जो बात ज्ञात करनी है क्या वो हो गई है? यस, क्योंकि देखो शुद्ध विलायक और ये क्या है, विलय के अणु या मोल अंश। यहाँ पर विलय के मोल अंश पर ये निर्भर कर रहा है, यहाँ x2 आ गया, यहाँ x1, यानी कि किसी भी द्रव्य विलयन में विलय के मोल अंश जितने भी होंगे वो सब उसके ऊपर दाब डालेंगे और वो दाब क्या करता है, आंशिक दाब कहलाता है, जो किस पर निर्भर करता है, घटकों पर निर्भर करता है। जितने घटक उतना आंशिक दाब। x2 भी है, x1 भी है। 3 और 4 से ये बात क्लियर हो गई है कि कुल वाष्प दाब किसी भी अवयव के मोल अंश से संबंधित होता है और वाष्प दाब अवयव दो के मोल अंश के साथ एक रेखीय संबंध भी दिखाता है। क्लियर, ये बात समझ में आ गई होगी। एक बात और मेरे बच्चों ध्यान दो, यहाँ पर चीज जब माइनस में है और यहाँ पर प्लस में है तो एक बात क्लियर है कि एक चीज का वैल्यू घटेगा और एक का बढ़ेगा। ध्यान देना, एक चीज घटेगी क्योंकि एक प्लस में और एक माइनस, यानी घटक जो है दोनों प्रॉपरली पूरी रूप से एक साथ एक साथ वाष्प दाब नहीं डालते हैं, एक ज्यादा एक कम। जैसे अगर आप किसी भी पात्र में पानी और अल्कोहल लेते हैं तो वहां पर आप देखते हैं कि अल्कोहल और पानी में अल्कोहल पहले वाष्पित होता है तो उसका वाष्प दाब पहले ज्यादा होगा और फिर पानी तो उसका उससे कम होगा, लेकिन अपने अपने घटकों के तो समानुपाती ही होंगे। जितना वो दाब डालेगा उसके घटक उतने ही होंगे, जितना वो ज्यादा डालेगा उसके घटक भी ज्यादा होंगे। बात समझ में आ गई होगी। तो हम इसको एक ग्राफ से इंडिकेट करते हैं और वो ग्राफ क्या है आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है कि राउल्ट के नियम में जो अवयविक घटक होते हैं उनको ग्राफीय रूप में प्रदर्शित करो, तो आप इस प्रकार देखो, शुद्ध अवस्था में घटक एक और दो, एक का कम है एक का ज्यादा है क्योंकि एक प्लस में था और एक माइनस में है। डन। अब इसका घटक x1 तो ये इतना है तो इसका मान अभी एक इतना होगा, जबकि यहीं पर P2 क्या है, यहाँ पर P2 क्या है बेटा, यहाँ पर P2 zero है तो x2 भी जीरो है। धीरे धीरे P1 node को कम करते जाओ तो x1 भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहीं पर P2 क्या है, मैक्सिमम है, तो x2 भी क्या होगा, मैक्सिमम होगा। बात समझ में आ गई। क्यों कह रहे हैं हम ऐसा? क्योंकि घटकों के आंशिक दाब उनके मोल अंश के समानुपाती है, लेकिन एक कम होता है और एक ज्यादा, क्योंकि एक प्लस में और एक माइनस में है, और कुल जो दाब होता है इनके योग के बराबर होता है। इसलिए स्ट्रेट लाइन ना आकर के इस लाइन किस प्रकार दिखाई दे, दे रही है, थोड़ा सा टेढ़ा तिरछा है ना। इसका रीजन क्या है, एक प्लस में है और एक माइनस में है, दोनों दाब तो डालेंगे, मोल अंश भी समानुपाती होंगे, लेकिन एक के कम और एक के ज्यादा। राइट, बात क्लियर हो गई होगी, ये ग्राफ आपको समझ में आ गया होगा, इसलिए अब इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, फटाफट कमेंट में बताओ कि आपको समझ में आया या नहीं। यस मैम, जल्दी जल्दी लिखते मेरे प्यारे प्यारे बच्चे। आज का टॉपिक आपको क्लियर हो गया है, I hope समझ में भी आ गया है। तो अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से इनके नोट्स बनाने हैं, क्योंकि मैंने सारे नोट्स की तरीके से ही आपको बताया है, समझाया है और कोशिश किया है कि जितना थ्योरी को कम पढ़ के प्रैक्टिकल रूप से समझाया जाए उतना आपको जल्दी समझ में आएगा। लेकिन उसके लिए आप सबको मेरे साथ जुड़े रहना होगा और इसी तरीके से पढ़ना होगा जिस तरह से आज आप इतने बच्चे एक साथ लास्ट तक लाइव में मेरे साथ जुड़े हुए हैं। तो थैंक यू तो है ही आप सबको, लेकिन जब तक मैं अगले टॉपिक पर आऊंगी अगली क्लास में लेकर, तब तक समरी बनाओ, अच्छे से नोट्स बनाओ, खुश रहो और पढ़ते रहो। Okay, thank you.